ओके बच्चों, आर वी लाइव? चलो एक बार बता दो लाइव है या नहीं। Yes, are we live, yes और नो? जल्दी बताएंगे सब चैट बॉक्स में। सेशन स्टार्ट हो गया या नहीं? भाई चैट से मुझे पता लगता है, आपको पता ही है बात। लग तो नहीं रहा स्टार्ट हुआ है यार, नहीं हुआ क्या? लग तो नहीं रहा, ग्लिच व्लिच हो गया क्या? वहां से तो स्टार्ट हो गया यार। हम्म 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 नहीं हुआ क्या? हो गया हो गया हो गया हो गया हो गया हो गया। ये एक तो नाम शुरू के दो तीन मिनट स्ट्रगल ही रहते हैं। सो हाय बच्चों, hello everyone and welcome to NEET Adda channel. कैसे आप सब? Yes, how are my kids? Hi बच्चों, हेलो एवरीवन। भाई जोश वोश नहीं है क्या बात? क्लास स्टार्ट हुई है या नहीं हुई है? आप मुझे देख पा रहे हैं या नहीं देख पा रहे हैं? मेरी आवाज आप तक पहुंच रही है या नहीं पहुंच रही है? शुरू के सेशन में थोड़ी लो ही होती है वॉइस, उसके बाद ठीक हो जाती है। यस, क्या आप सब मुझे देख पा रहे हैं? हाँ बेटा, कल का दिन थोड़ा मेरे लिए तबीयत पे बहुत ही बेकार था क्योंकि मैं दो दिन से सोई नहीं थी। यस, आपको यकीन नहीं होगा, मेरे डॉक्टर ने तो सीरियसली कल बोला कि you change your daily schedule, otherwise you will suffer from insomnia. मुझे नींद ही नहीं आती है क्योंकि रात में नींद, मैं तीन बजे सोती हूँ, सुबह छह बजे उठ के घर का काम करती हूँ, सात बजे उठ के, ठीक है। तो ये चार घंटे की जो नींद मैं लेती हूँ, अब इंसोम्निया की प्रॉब्लम स्टार्ट होती जा रही है, मुझे नींद ही आनी बंद हो चुकी है। तो ये एक चीज बड़ी बहुत भयंकर मैं फेस कर रही हूँ इस टाइम पे। शायद तुम कुर्बानी मेरी याद रखोगे। यस मेरे बच्चों, शायद तुम मेरी इस कुर्बानी को याद रखोगे, ठीक है। रखना जरूर अपनी दुआओं में मुझे याद, क्योंकि एक ही थी जो आती थी हर रात, वो थी तुम्हारी गरिमा मैम, ठीक है बच्चों। यस, अब जो बच्चा अगर पूरी सीरीज को फॉलो कर रहा है तो आपको पता है कि हम ऑलमोस्ट खत्म करने पे आ चुके हैं अपने इस पूरी सीरीज को। We are moving towards the end of the series. ये चैप्टर्स ऑलरेडी चैनल पे हो चुके हैं। This is the second time revision we are doing for these chapters, ठीक है। इससे पहले जो चैप्टर्स थे वो अभी तक चैनल पे नहीं हुए थे, but this is the second time of revision which is occurring on this channel this time. Yes, ठीक है मेरे बच्चों, दुआओं में याद रखना। आज थ्री डी में कौन कौन देखने आया, सच बताना, देखो झूठ मत बोलना मुझसे। आज कौन ऐसा बाबू है जो थ्री डी में देखने आया, क्योंकि उसको पता है कि इस चैप्टर में मैं धुरंधर हूं, बट कमी सिर्फ एक चीज की थी, वो थी three D, three dimensional of this chapter was missing in my life. Yes, कौन कौन आए इसलिए हैं बताओ जरा चैट बॉक्स में।
सच बोलना मैम से झूठ बोल के कुछ नहीं मिलेगा बेटा, सब जानते हैं मैम तुम्हारे बारे में, हाँ नहीं तो ठीक है। तो आ जाओ भाई। तो ये हमारा टेलीग्राम चैनल है जो एक लाख बीस हजार पे पहुंच चुका है। यहाँ पे देखो अभी मैंने अपडेट नहीं किया फोटो, बट यहाँ पे 120 के स्टूडेंट्स हैं जिन्हें गोल्ड डीपीपी गोल्ड नोट्स यहाँ पे सेशन के बाद तुरंत से मिल जाते हैं। और यहीं पे आपको मेरा पूरा का पूरा डिटेल, ट्रेलर चेंज हो गया, किसी ने तारीफ नहीं की, यस किसी ने तारीफ नहीं की कि मैम ट्रेलर चेंज हो चुका है, क्योंकि कल उसका कंप्लीट प्लानर जो मॉक टेस्ट पेपर है उसका आपको मिलेगा कल, ठीक है। तो यस, तो इसके लिए टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर ले। ये हमारी टेस्ट सीरीज विजयरथ जो हर संडे चलती ही है, इसमें ये वाला टेस्ट ये वाला हो चुका है। अब आप इसको प्रिपेयर करेंगे बायोटेक यूनिट को, ठीक है बच्चों। चलिए अब आते हैं Human Reproduction पे, इसी पे आते हैं बच्चों। स्टार्ट किया जाए, फिर स्टार्ट किया जाए। यस बच्चों, बहुत अच्छा ट्रेलर है, कोई एक्टिव हो या ना हो, NEET Adda is very active in my session. Lord Pragesh, Lord Pragesh आ चुके हैं। अब आएंगे बेटा, आज हम 3D से पढ़ेंगे इस चैप्टर को। एनसीईआरटी तो आप इसकी काफी बार पढ़ चुके होंगे, but now it's a time we will start from 3D। चलिए स्टार्ट करते हैं, एक एक चीज आपको समझाते हैं, फिर एनसीईआरटी से पढ़ते हैं और फिर इसको खत्म करते हैं, ठीक है। तो आइए सबसे पहले आज की क्लास में हम करेंगे, यस आज की क्लास में हम करेंगे बच्चों मेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम। सबसे पहले तालियां बज जाएं क्लास में, बिल्कुल शानदार तालियां, यस शानदार तालियां बज जाएं, क्योंकि अब जो हम देखने जा रहे हैं वो पहली बार इतिहास में आपको दिखाया जा रहा है। यस मेरे बच्चों, बस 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 बस, अब ध्यान से सुनेंगे तो बिल्कुल दिमाग में भी बैठ जाएगा, क्योंकि उसके बाद हम एनसीईआरटी भी पढ़ेंगे वर्ड टू वर्ड, जो जो चीजें आपको नहीं आती एनसीईआरटी से वो भी हम समझ लेंगे, ठीक है। चलिए आइए मेरे बच्चों, तो यहाँ पे है हमारे सामने कुछ और नहीं बल्कि मेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम। तो जब हम मेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम की बात करते हैं तो ये जो सिस्टम है कुछ इस प्रकार का दिखता है मेरे बच्चों, इस तरह से मेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम दिखता है। ये वही डायग्राम है जो हर क्लास ट्वेल्थ की बायो टीचर बनाने के लिए देती है, ठीक है मेरे बच्चों। आइए इसको देखते हैं। ये देखिए शानदार दिख रहा है मेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम। यहाँ पे आप देखेंगे तो ये एक्सटर्नल जेनिटेलिया है। क्या है मेरे बच्चों? चलो मैम के साथ रिवाइज करो, याद करो, क्या है मेरे बच्चों? ये है एक्सटर्नल जेनिटेलिया, ये पूरा एक्सटर्नल जेनिटेलिया है, ठीक है। एक्सटर्नल जेनिटेलिया ये वो हिस्सा होता है मेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम का जिसे कॉपुलेटरी ऑर्गन भी कहते हैं, क्योंकि यही हिस्सा है जो कर्मशील हिस्सा है, ये वो हिस्सा है जो इंसेमिनेशन के लिए यूज होगा मेरे बच्चों, ठीक है। यहीं से सीमेन भी आता है, यहीं से यूरिन भी आता है, ठीक है मेरे बच्चों। अब अगर इस पूरे मेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम की बात करें तो इसमें जो सबसे पहली चीज हम पढ़ेंगे वो ये दो ट्यूब्स पढ़ रहे हैं। ये दो ट्यूब्स का नाम क्या है? यूरेटर। क्या नाम है मेरे बच्चों? एवरीवन रिपीट आफ्टर मी, क्या नाम है इसका?
यूरेटर। क्या नाम है इसका? यूरेटर। यूरेटर वो डक्ट है जिसमें सिर्फ यूरिन होता है या सीमेन भी होता है। यही क्वेश्चन neet में आएगा, ठोको आंसर चैट बॉक्स में फटाफट से। अगर neet में क्वेश्चन आ रहा है कि जो ये यूरेटर्स है इसमें सिर्फ यूरिन है या इसमें सिर्फ सीमेन है या इसमें बोथ है, तो क्या आपका सही उत्तर होगा मेरे बच्चों? तो मैं आपको बता दूं, यूरेटर्स में सिर्फ यूरिन है, ये हमारी पेयर्ड होती हैं, और ये जो यूरेटर्स है किसमें खुलते हैं? यूरिनरी ब्लैडर में खुलती है। ये जो बोथ आंसर दे रहे हैं ना, मैं सच बता रही हूँ, यहीं से चप्पल निकाल के मारूंगी नालायकों, यहीं से चप्पल आएगी तुम लोगों को, मेरे बेइज्जती मत कराया करो। तुम पढ़ लो भाई, तुम ढंग से ही पढ़ लो, तुमसे आ बुरा ना मत मानो, होली है, ठीक है, यस। अरे भाई सब बहुत आंसर दे रहे हैं भाई, यूरेथ्रा और यूरेटर में कोई फर्क है या नहीं है? तुम ये आंसर दे रहे हो मुझे एक महीने पहले neet के। भाई मैं सच में शॉक में हूं क्योंकि ये बहुत सिंपल क्वेश्चन था। ऐसे मत करो यार, एक महीना बचा एग्जाम से पहले, don't do this please, be serious. Ureters क्या है? पेयर्ड है, कहां से आ रही है? किडनी से आ रही है, सिर्फ यूरिन है। दोनों की दोनों किस में खुल रही है? इस एक छोटे से सिंगल स्ट्रक्चर में खुल रही है जिसका नाम है यूरिनरी ब्लैडर। क्या नाम है इसका? इस जो गोला सा स्ट्रक्चर, इसका क्या नाम है? यूरिनरी ब्लैडर, ठीक है। ब्लैडर वो स्ट्रक्चर है जिसके अंदर यूरिन जो है टेम्पररी स्टोर होता है until the signal comes for micturition, ठीक है बच्चों। फिर उसके बाद हम नेक्स्ट चीज पे जाए तो ये दो डक्ट्स देखिए, अब सबसे पहले देखिए दो, दो डक्ट्स कैसे निकल रही है, देखिए अरेंजमेंट देखिए मेरे बच्चों, ये देखिए इन दो डक्ट्स का, ये दो डक्ट्स आपको दिख रही है, कितना सुंदर 3D बना हुआ है। फोकस कीजिए मेरे बच्चों, फोकस। मैं एकदम एक सेकंड मार्कर भी लेके आती हूँ। ये देखो, ये दो डक्ट्स देखो, ये देखो, ये यहाँ पे कॉइल्ड है, ये देखो ये अब सीधी हो गई है, ये देख रहे हो, ये देखो ये यहाँ पे सेमिनल वेसिकल से जुड़ रही है और ये देखिए आगे जा रही है, देख रहे हो। ये वाली जो डक्ट है जो आपके स्क्रोटम से बाहर आ रही है और सीधा ब्लैडर को क्रॉस करके जा रही है, इसको कहते हैं वास डिफरेंस। कितनी वास डिफरेंस बनी हुई है, वन या टू? क्या लिखूं neet में, पेयर्ड है या अनपेयर्ड है? यस मेरे बच्चों, पेयर्ड स्ट्रक्चर लिखूं या अनपेयर्ड स्ट्रक्चर लिखूं, क्या लिखूं इसके लिए? तो यहां पे आप देख रहे होंगे एक डक्ट यहां पे है और दूसरी डक्ट यहां पे है, एक यहां दूसरी यहां। तो basically this is paired structure which is called vas deferens. अब इसी के साथ एक और चीज समझा रही हूं, यहां पे आप देखेंगे जो स्क्रोटम से कॉइल्ड ट्यूब निकल के आ रही है, कौन सी ट्यूब? रिपीट आफ्टर मी। यहां पे जो निकल के आ रही है वो कॉइल्ड ट्यूब है, कॉइल्ड ट्यूब है। ये जो कॉइल्ड ट्यूब है, ये वन, ये टू, ये वन, ये टू, ये कौन है? मान लो कि neet में क्वेश्चन आ गया ये एक्स है, तो what is x guys? क्या है एक्स एवरीवन? चलो यार इतनी बार पढ़ा अब तो आंसर दो।
एक्स क्या है बच्चों? एक्स है एपिडिडाइमिस, एपिडिडाइमिस। और यहां पे आप देख रहे हैं कि ये कॉइल्ड भी टू है, यानी कि वास डिफरेंस भी पेयर्ड है, यानी कि हमारी एपिडिडाइमिस भी पेयर्ड है। इतना समझ में आया डायग्राम से? ठीक है। अब यहां से क्या आ रहा है? स्पर्म आ रहा है। यहां से क्या आ रहा है? स्पर्म। क्यों आ रहा है स्पर्म यहां से? क्योंकि एक बैग लाइक स्ट्रक्चर है जिसके अंदर बाहर टेस्टिस है। उस बैग लाइक स्ट्रक्चर को क्या कहती है मेरी जनता? उसको हम कहते हैं स्क्रोटम। क्या कहते हैं बच्चों उसको? We call this as scrotum. और इसी स्क्रोटम के अंदर प्रेजेंट होते हैं दो गोल गोल छोटे छोटे स्ट्रक्चर जिन्हें हम टेस्टिस बोलते हैं। क्या बोलते हैं उन दो स्ट्रक्चर्स को मेरे बच्चों? उनको हम बोलते हैं टेस्टिस। ये जो टेस्टिस है पेयर्ड है या अनपेयर्ड है, जल्दी बताइए। ये हमारे पेयर्ड स्ट्रक्चर्स हैं। प्लस इन टेस्टिस को हम प्राइमरी सेक्स ऑर्गन कहते हैं। क्या कहते हैं मेरे बच्चों? यस एवरीवन, इन्हें हम कहते हैं प्राइमरी सेक्स ऑर्गन। अब सवाल उठता है क्यों कहते हैं प्राइमरी सेक्स ऑर्गन? क्योंकि यहाँ पे स्पर्म भी बनता है, यहाँ पे हार्मोन भी बनता है। क्यों कहते हैं प्राइमरी सेक्स ऑर्गन? क्योंकि यहाँ पे हार्मोन भी बन रहा है प्लस यहाँ पे स्पर्म भी बन रहा है, इसलिए इसे प्राइमरी सेक्स ऑर्गन कहते हैं। अब सवाल उठता है बाहर क्यों है? क्यों क्यों? क्योंकि गर्मी में काम नहीं करता, इसको ठंडा चाहिए। ठंडा कितना ठंडा चाहिए? एनसीईआरटी लिखी है, ठीक है। तो ये जो टेस्टिस है बेसिकली शरीर से बाहर है। क्यों बाहर है? क्योंकि बॉडी टेम्परेचर से इसको दो से ढाई डिग्री ठंडा तापमान चाहिए होता है, तभी ये स्पर्मेटोजेनेसिस करता है, यानी स्पर्म प्रोडक्शन करता है। कई बार मेरे से बच्चे पूछते हैं कि मैम मान लो कि ये टेस्टिस बाहर नहीं आए तब क्या होगा मैम? अगर ये टेस्टिस बाहर नहीं आई तो यानी कि शरीर के अंदर है, शरीर के अंदर गर्मी है, गर्मी में स्पर्मेटोजेनेसिस होता नहीं है, then the male will suffer from infertility, the male suffers from cryptorchidism. ठीक है मेरे बच्चों, ये हो गया। अब चलिए अब आगे चलते हैं, आ जाओ, अब आगे चल रहे हैं। अब देखो बिल्कुल बढ़िया से करना, ठीक है, अब गलत आंसर मत देना, फुल अटेंशन क्लास में होनी चाहिए। आने वाले दो घंटे बहुत ही प्रोडक्टिव टू आवर्स है हमारे लिए। अब देखिए, अब यहाँ पे वास डिफरेंस आ चुकी है। वास डिफरेंस किससे जुड़ रही है? कोई भी बच्चा क्लास में बता सकता है कि ये चमकता हुआ स्ट्रक्चर कौन सा है जो पेयर्ड स्ट्रक्चर है? यस मेरे बच्चों, तो ये जो वास डिफरेंस है अब ये जा रही है एक्सेसरी ग्लैंड ऑफ मेल के पास जिसका नाम है सेमिनल वेसिकल। ये देखिए कितना बेहतरीन थ्री डी है, ये वन ये टू, तो ये हमारे सेमिनल वेसिकल है। अब सेमिनल वेसिकल से आएगा सेमिनल फ्लूइड और वहां से आ रहा है स्पर्म। तो क्या क्या मिल चुका है मेरे बच्चों, क्या क्या मिल चुका है? सेमिनल वेसिकल से आ रहा है सेमिनल फ्लूइड, यहां से आ रहा है स्पर्म, दोनों को मिला के अब जो है फ्लूइड वो कहां जाएगा? इजैकुलेटरी डक्ट में। कहां जाएगा बच्चा पार्टी? Ejaculatory duct. अब देखिए अब इजैकुलेटरी डक्ट जब जाएगी आगे तो कहां जाएगी? प्रोस्टेट के पास। अब यहां पे ये दो छोटे छोटे ग्लैंड्स आपको दिख रहे होंगे, कोई बता सकता है इनका नाम क्या है? बहुत सिंपल है मेरे बच्चों, इनका नाम है बल्बो यूरेथ्रल ग्लैंड। इन्हीं को हम दूसरे नाम से कहते हैं कॉपर्स ग्लैंड। अब इन तीनों ग्लैंड में से एक ग्लैंड ऐसा बता दो जो अनपेयर्ड है। ये क्वेश्चन आता है यार neet में, मजाक की बात नहीं है। इनमें से एक ऐसा ग्लैंड है जो अनपेयर्ड है, क्योंकि बाकी दोनों पेयर्ड है, और यही neet का क्वेश्चन है। तो यहां पे जो हमारा प्रोस्टेट ग्लैंड है वो सिंगल है, बल्बो यूरेथ्रल अगर आप देखोगे तो ये भी पेयर्ड है, सेमिनल वेसिकल भी पेयर्ड है, बट प्रोस्टेट हमारा अनपेयर्ड है। ये बात याद रखनी है तीनों ग्लैंड्स में से, ठीक है मेरे बच्चों। अब चलो अब आगे चलते हैं, थोड़ा सा और आगे चलते हैं, ठीक है। चलो अब देखो ये वाला, ये देखिए ये स्ट्रक्चर आपको दिख रहा है। अब देखते हैं ये क्या है। ये है एपिडिडाइमिस, ठीक है, ये एपिडिडाइमिस है। अब इसके आगे चलते हैं, ये देखिए ये लॉन्ग स्ट्रक्चर जो पूरा आ रहा है, इतना लंबा स्ट्रक्चर, ये है urethra. Can I call urethra as urinogenital duct in males? True or false? क्या मैं इस यूरेथ्रा को यूरिनोजेनाइटल डक्ट कह सकती हूं मेल्स में? क्या यहां पे सिर्फ यूरिन जाता है? क्या यहां पे सिर्फ सीमेन जाता है? क्या यहां पे बोथ जाते हैं? अब बताओ कि तुम्हारा बेस्ट आंसर क्या होगा अगर neet में पूछा जा रहा है तो। यस मेरे बच्चों, what is your best answer? तो यहां पे आपको याद रखना है कि जो ये यूरेथ्रा है जो कि सिंगल है, this is a common passage for urine and semen, ठीक है मेरे बच्चों। अब यहां पे नेक्स्ट पे देखते हैं, ये देखिए इस स्ट्रक्चर को देखिए, ये क्या है? टेस्टिस। क्या है बच्चों? ये टेस्टिस है। और अब आप एक और चीज देखेंगे एक्सटर्नल जेनिटेलिया में, जो कि आगे पिंकिश कलर का स्ट्रक्चर होता है, बिल्कुल आगे की तरफ हेयरलेस स्ट्रक्चर है, बिल्कुल पिंकिश होता है। क्या है ये? इसको कहते हैं ग्लैंस पीनिस। बिल्कुल एनसीईआरटी के शब्द है, क्या कहते हैं इसको? Glans penis. इसी के पास एक ओपनिंग है, यहां पे आपको एक ओपनिंग दिख रही होगी, देखो मैं इसे घुमा के दिखाती हूँ, ये देखो, ये देखो, ये ओपनिंग दिख रही है बच्चों, ये वाली ओपनिंग, इस ओपनिंग का नाम है यूरेथ्रल मियाटस, जहां से बाहर आता है यूरिन भी, यहीं से बाहर आता है सीमेन भी, तो दोनों चीजें यहीं से बाहर आती हैं। अब इसके ऊपर ना एक लूज फोल्ड ऑफ स्किन होती है, पहले ये देख लेते हैं क्या है ये। ये देखे यहां पे ना बेटा, अभी एक ध्यान से बात सुनना, यहीं पे ना लूज फोल्ड ऑफ स्किन होती है, इसके ऊपर ना ऐसी स्किन की कवरिंग चढ़ी होती है हल्की सी, उसको क्या कहते हैं? फोर स्किन, उसे कहते हैं प्रेप्यूस। जब हम इस प्रेप्यूस या फोर स्किन को हटा देते हैं तो उसे कहते हैं सर्कमसीजन। क्या कहते हैं उस वर्ड को? सर्कमसीजन, ठीक है। अब देखिए, अब इसके पास चलते हैं, ये देखिए, ओ my God, शानदार टेस्टिस का डायग्राम। अगर आपको एनसीईआरटी याद आ रही हो तो एनसीईआरटी ने बहुत ही रद्दी डायग्राम बनाया। देखिए आराम से देखिए, मैं चाहती हूँ आप आराम से देखो, इसे विजुअलाइज करो।
फिर मैं समझाती हूँ कितना शानदार अंदर का स्ट्रक्चर है, क्योंकि इसके बाद मैं रोड मैप लिखवाऊंगी और किसी बच्चे ने अगर गलती कर दी आज की क्लास में तो यहीं से आएगा फ्लाइंग चप्पल। ठीक है, ये देखिए बच्चों, आराम से देखो पहले, फिर मैं समझाती हूँ। डन? समझाए मैम? यस, आ जाओ समझाने। चलिए, ये है टेस्टिस। अभी टेस्टिस को हमने ऐसे काटा है और ऐसे देख रहे हैं, तो ये मेरा लॉन्गिट्यूडनल सेक्शन है या मेरा ट्रांसवर्स सेक्शन है? पहले तो बहुत बेसिक से स्टार्ट करते हैं। ये जो मैं इस टाइम 3D में देख रही हूं, ये मेरा लॉन्गिट्यूडनल सेक्शन है या ये मेरा ट्रांसवर्स सेक्शन है? खुद सोच के बताओ। जैसे कि मान लो कि मैंगो है, मैंगो को ऐसे काट दिया है सीधा, तो ये क्या होगा? Longitudinal section. अगर मैंगो को ऐसे काटते तो ट्रांसवर्स सेक्शन होता। बट I know थोड़े से बेसिक्स आपके वीक है, बट कोई नहीं, घबराने की बात नहीं, मैम है ना समझाने के लिए। तो यहाँ पे इस टाइम हम लॉन्गिट्यूडनल सेक्शन देख रहे हैं क्योंकि हमने इसको इस तरीके से काटा है ऐसे, और फिर हम इसको विजुअलाइज कर रहे हैं। तो जब हम टेस्टिस को लॉन्गिट्यूडनल सेक्शन में देखते हैं तो सबसे पहले इसकी कवरिंग की बात करेंगे। किसकी बात करेंगे बच्चों? कवरिंग की। यहाँ पे आप देख रहे होंगे कि ओहो, एक सेकंड बच्चों, मेरे को पीछे जाना पड़ेगा। अरे यार ये तो बहुत पीछे चला गया। एक सेकंड बच्चों, आगे कैसे जाएगा ये? पूरा करना पड़ेगा क्या अब? अरे यार एक सेकंड बच्चों, देख लो एक बार और। अब मैं आगे से थोड़ा और ध्यान रखूंगी इसको। सॉरी बच्चों, sorry, I am really sorry, really sorry. Actually मैं आपको लेयर्स दिखाना चाह रही थी। मैं इसके ना थोड़ा सा कराती हूँ इसमें और सेटिंग 3D में कि मैं फास्टली कवर कर सकूँ उस एरिया को, एक एक चीज। कोई नहीं, रिवाइज कर लो तब तक, ठीक है? थोड़ा सा <laughs> कहाँ गया? चल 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 भाई, चल चल चल, बस हो गया हो गया हो गया, हाँ आ गई, बस बस बस, thank you thank you. तो अब देखिए बच्चों, अब यहाँ पे हमारे, सॉरी बच्चों सॉरी, आपको प्रतीक्षा कराने के लिए खेद है तहे दिल से। देखिए अब ये है हमारी टेस्टिस। टेस्टिस की एक कवरिंग होती है, बहुत सारी कवरिंग एनसीईआरटी ने नहीं लिखी है, बट जो भी मेरे प्यारे बच्चों ने पता होगा, जो सबसे बाहर वाली कवरिंग होती है उसका नाम क्या होता है? ट्यूनिका वैजिनालिस। क्या नाम है सबसे बाहर वाली का? ट्यूनिका वैजिनालिस, फिर ट्यूनिका एल्बुजीनिया, फिर ट्यूनिका वैस्कुलोसा। ठीक है, इस टेस्टिस के अंदर आपको क्या कंपार्टमेंट्स दिख रहे हैं मेरे बच्चों? यस और नो, जल्दी बताएंगे सब चैट बॉक्स में। क्या आपको इस टेस्टिस के अंदर कंपार्टमेंट्स देखने को मिल रहे हैं? तो अगर आप इस टेस्टिस के अंदर कंपार्टमेंट देखेंगे तो हर टेस्टिस के अंदर 250 कंपार्टमेंट होते हैं। This is a line from NCERT. तो यानी कि एक टेस्टिस में 250 कंपार्टमेंट है, तो यानी कि दोनों टेस्टिस में कितने कंपार्टमेंट होंगे? 500 कंपार्टमेंट होंगे।
कंपार्टमेंट क्या है? जो आपको ये दिख रहे हैं डार्क रेड कलर के स्ट्रक्चर जिसके अंदर येलो वाले चमक रहे हैं। तो हर टेस्टिस में कितने कंपार्टमेंट है जी स्क्वायर आर्मी? ढाई सौ कंपार्टमेंट है, ठीक है। और हर कंपार्टमेंट के अंदर एक से लेके तीन सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल्स हैं। कितनी है बच्चों? हर एक कंपार्टमेंट के अंदर एक से लेके तीन सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल्स होती हैं, ठीक है, जो आपको यहाँ पे दिख रही हैं, ठीक है। अब जो सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल्स हैं इनसे जो भी स्पर्म बनेगा वो स्पर्म सबसे पहले कहां जाएगा? देखो और मुझे बताओ, अभी जो स्पर्म बन रहा है सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल में वो सबसे पहले कहां जाएगा? रेटे टेस्टिस में। किसमें जाएगा? रेटे टेस्टिस। ये देख रहे हो बीच में गुच्छा बना हुआ है, इस गुच्छे को एनाटोमाइजिंग अरेंजमेंट कहते हैं। क्या कहते हैं उस गुच्छे को? एनाटोमाइजिंग एजेंट, ठीक है, सॉरी अरेंजमेंट। अब यहां से रेटे टेस्टिस से स्पर्म कहां जा रहा है? वासा एफ्रेंशिया। कहां जा रहा है बच्चों? वासा एफ्रेंशिया। वासा एफ्रेंशिया से स्पर्म कहां जा रहा है? एपिडिडाइमिस। एपिडिडाइमिस से कहां जा रहा है? Vas deferens. देख रहे हो बच्चों, यहां तक सबको समझ में आया? अब आखिर ऐसा क्या होता है सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल में कि भाई स्पर्मवा यानी शुक्राणु यहां बन जाता है? क्या होता है जल्दी बताओ चैट बॉक्स में। आखिर इसके अंदर सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल में क्या है? अब ये देखिए आप, ये है पूरा का पूरा वो स्ट्रक्चर जो बिल्कुल एनसीईआरटी का डायग्राम है, अगर आपने देखा हो तो। अगर आप अपनी एनसीईआरटी बुक्स देख रहे हैं तो आपको कुछ इस तरीके से डार्क ब्लैक कलर का डायग्राम जरूर दिखेगा, ठीक है। अब क्या हुआ, हमने टीएस काटा है, इसको देखने के लिए हमने टेस्टिस को ऐसे काटा है, ऐसे, ठीक है बच्चों। तो जब मैं टीएस ऑफ टेस्टिस देखती हूं तो मैं देखती हूं कि ये जो गोल गोल स्ट्रक्चर्स है ये क्या है हमारे सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल्स। क्या है बच्चों ये हमारे सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल्स। इन सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल्स के अंदर कुछ सेल्स होते हैं जिन्हें हम नर्स सेल, सर्टोली सेल या सस्टेंटिकुलर सेल कहते हैं। वहीं पे कुछ सेल्स ऐसे होते हैं जो इन सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल से बाहर होते हैं। जो सेल्स इन सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल्स के बाहर होते हैं उनका नाम क्या होता है? उन्हें कहते हैं इंटरस्टिशियल सेल या उन्हें बोलते हैं लेडिग सेल। क्या बोलते हैं? या तो उन्हें इंटरस्टिशियल सेल बोलेंगे या उन्हें बोलेंगे लेडिग सेल। और जो हमारे सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल के अंदर सेल्स है इन्हें बोलेंगे स से सुनीता, स से सुनो जी, स से सोनम बेवफा है, स से सर्टोली सेल है, स से स्पर्मेटोगोनिया है, स से सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल है। यानी कि अगर neet में कंफ्यूज हो जाओ तो बस तुम्हें याद रखना है सोनम बेवफा है, ठीक है, क्योंकि स से ही सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल, स से ही सर्टोली सेल, स, स से ही स्पर्मेटोगोनिया, यानी कि जितने भी एस हैं वो एक साथ हैं और जो एस से अलग है यानी कि लेडिग सेल वो बाहर है। ये जो लेडिग सेल्स होते हैं ये इंटरस्टिशियल सेल्स है which are Primarily synthesizing androgen, testosterone in males. यही राज है उनकी मोटी दाढ़ी का, यही राज है उनके बढ़ते हुए बाइसेप का, यही राज है। आ, सुनो सुनीता कैसी हो, पुष्पा आई हेट टीयर्स, भारी आवाज का। ठीक है मेरे बच्चों, गुस्से का रीजन यही है, टेस्टोस्टेरोन। ठीक है, तो वो कौन बना रहा है? लेडिग सेल। अब आते हैं सर्टोली सेल पे। जो हमारे सर्टोली सेल है, नाम से पता लग रहा है कि भाई ये नर्स सेल है, सस्टेंटिकुलर सेल है। नर्स का काम क्या होता है? ध्यान देना। किस पे ध्यान दे रहा है? स्पर्मेटोगोनिया पे। किस पे ध्यान दे रहा है? स्पर्मेटोजोआ पे। यानी कि जितने भी शुक्राणु या स्पर्म सेल्स बनते हैं उनका कौन लालन पोषण करता है? कौन करता है उनका लालन पोषण मेरे बच्चों? सर्टोली सेल करता है। कौन करता है? सर्टोली सेल का काम है नरिशमेंट। ठीक है मेरे बच्चों, तो ये जो सर्टोली सेल है उनको बचाता भी है क्योंकि ब्लड टेस्टिस बैरियर बनाता है, प्लस उनका नरिशमेंट भी करता है, तभी तो इसे नर्स सेल कहते हैं। क्या ये डायग्राम बिल्कुल क्लियर है सबको क्लास में? जल्दी से बता दो चैट बॉक्स में। यस मेरे बच्चों, तो यहाँ तक हमने पूरा कर लिया है। अब देखते हैं, ये था हमारा मेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम। चलो खत्म हो गया। अब फीमेल पे आएँगे, बट फीमेल से पहले जरा थोड़ी एनसीईआरटी पे भी नजर लगा ले यार, है ना भाई। एनसीईआरटी भी एक बार पढ़ लेते हैं बच्चों, जो जो लाइन इंपॉर्टेंट है वो पढ़ लेते हैं। आज मैं सिर्फ एनसीईआरटी से पढ़ा रही हूँ क्योंकि नोट्स मैंने शेयर कर दिया, पूरा डिटेल में मैंने इस चैप्टर को एक बार पढ़ा दिया है। Now it's time we do NCERT also. ठीक है बच्चों, अगर आपको लग रहा है कि नहीं एनसीईआरटी ने मैम लिख के ही पढ़ना तो भी बता दो। मुझे ऐसा लगता है कि बार बार सेम चीज करने से अच्छा है कि एक बार हम एनसीईआरटी भी कर ले बिफोर एग्जामिनेशन। ठीक है, चलो आ जाओ। तो यहाँ पे आ रहे हैं मेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम पे। तो पहली चीज एनसीईआरटी क्या कहती है कि ma'am the male reproductive system is located in the pelvis region. कहां है? पेक्टोरल रीजन या पेल्विस रीजन? कहां पे लिखा? क्या होगा सही आंसर? यस, क्या होगा सही आंसर? अब बस मैं एनसीईआरटी से पढ़ा रही हूँ, चुपचाप पढ़ो। पेल्विस रीजन, ठीक है। अब आ जाओ, it includes a pair of testis. तो टेस्टिस क्या है? पेयर्ड स्ट्रक्चर है, along with accessory ducts, glands, external genitalia. तो मेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम में कितनी चीजें आ रही है बच्चों? चार चीजें आ रही है। पहला तो testis, accessory gland, ducts and external genitalia. The testes are situated outside the abdominal cavity. This is very very important question for NEET exam कि जो हमारी टेस्टिस होती है वो एब्डोमिनल कैविटी से बाहर होती है, एक bag like structure called scrotum. क्यों बाहर होती है ये असर्शन रीजन वाई, इतनी बार ये क्वेश्चन पूछा जा चुका है कि आप सोच भी नहीं सकते। The scrotum helps in maintaining the low temperature of the testis 2 से 2.5 degree lower than the normal internal body temperature necessary for spermatogenesis. अगर क्वेश्चन आ रहा है इफ इट फेल्स, अगर ये फेल हो जाए टेस्टिस डिसेंड करना, तो उस डिसऑर्डर को क्या कहते हैं, वो मैं यहां लिखवा रही हूं, उसको हम कहते हैं क्रिप्टोर्काइडिज्म। क्या कहते हैं बच्चा पार्टी इसको? क्रिप्टोर्काइडिज्म। ये वो डिसऑर्डर है when the testis fail to descend. क्या है ये? When testis fail to descend. ठीक है मेरे बच्चों, ये चीज लिख लेना जरूरी है एनसीईआरटी में। Now in adults each testis is oval in shape, ये याद करने की बिल्कुल जरूरत नहीं है। With a length of about 4 to 5 centimeter with a width of no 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 no. The testis is covered by a dense covering. कौन सी कवरिंग? Dense covering. इस डेंस कवरिंग का नाम है टूनिका एल्बुजीनिया। क्या नाम है इस कवरिंग का? टूनिका एल्बुजीनिया नाम है इस कवरिंग का। और ये जो टूनिका एल्बुजीनिया होती है ये बनी होती है डेंस फाइब्रस कनेक्टिव टिश्यू से। किससे बनी होती है बच्चों ये? ये बनी होती है डेंस फाइब्रस कनेक्टिव टिश्यू से। ठीक है बच्चों, each testis has about 250 compartment. यही बात अभी हमने की थी 3D में। यस बच्चों, हर एक टेस्टिस में कितने कंपार्टमेंट्स है बच्चा पार्टी? 250 कंपार्टमेंट्स हैं, कॉल्ड टेस्टिकुलर लोब्यूल्स। इन्हीं कंपार्टमेंट्स का दूसरा नाम क्या है बच्चों? टेस्टिकुलर लोब्यूल्स है, जो हर एक टेस्टिस में 250 होती हैं। अब आ जाओ नेक्स्ट पे। इसको क्या हो गया? ये भी मजे ले रहा है। चलो आ जाओ, आ जाओ, अब नेक्स्ट पे आते हैं। Now each lobule contains 1 to 3 highly coiled seminiferous tubules in which sperms are produced. तो यहाँ पे हर लोब्यूल के अंदर कितनी सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल्स है गाइस? हर लोब्यूल में कितनी सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल्स है? 1 से लेके 3। Very very important for NEET exam, 1 से लेके 3। और सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल में कौन सा प्रोसेस हो रहा है बच्चा पार्टी? स्पर्मेटोजेनेसिस। कौन सा प्रोसेस हो रहा है यहाँ पे? यहाँ पे प्रोसेस हो रहा है स्पर्मेटोजेनेसिस का। किसका हो रहा है? स्पर्मेटोजेनेसिस। ठीक है। Now each seminiferous tubule is lined on its inner side by two types of cells. हर एक सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल के अंदर कितने टाइप के सेल्स लिखे एनसीईआरटी ने? दो टाइप के सेल्स लिखे हैं। एक का नाम है मेल जर्म सेल, जिसे कहते हैं स्पर्मेटोगोनिया। क्या ये सेल डिप्लॉयड होता है, हेप्लॉइड होता है? क्या लिखूं, क्या लिखूं, डिप्लॉयड लिखूं या हेप्लॉइड लिखूं? तो जो मेल जर्म सेल होता है यानी कि स्पर्मेटोगोनिया, ये होता है हमारा डिप्लॉयड सेल। कौन सा सेल होता है ये हमारा? डिप्लॉयड। ठीक है। और दूसरे सेल्स होते हैं हमारे सर्टोली सेल्स। इन्हीं सर्टोली सेल का दूसरा नाम है नर्स सेल, या हम इसे बोल सकते हैं सस्टेंटेकुलर सेल, सस्टेंटेकुलर सेल। ठीक है। अब ये जो नर्स सेल या सस्टेंटिकुलर सेल है, इसके दो फंक्शन है। यस, एक तो प्रोटेक्शन, एक तो ये प्रोटेक्ट कर रहा है जर्म सेल को, दूसरा काम क्या कर रहा है, नरिशमेंट का काम भी कर रहा है। दूसरा क्या काम कर रहा है, नरिशमेंट का काम भी ये कर रहा है। तो दोनों फंक्शन मैंने यहीं लिखवा दिए। अब आते हैं नेक्स्ट पे। The male germ cells undergo meiotic division finally leading to sperm formation while Sertoli cell provide nutrition to the germ cell. तो सर्टोली सेल का फंक्शन ये लिखा है एनसीईआरटी ने, न्यूट्रिशन देना। The region outside the seminiferous tubule called interstitial spaces contains small blood vessels and interstitial cell called Leydig cell. तो ये लेडिग सेल कहां प्रेजेंट होते हैं, सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल के अंदर या सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल के बाहर? यस <laughs> कहां प्रेजेंट होते हैं बताइए जल्दी से। तो ये प्रेजेंट होते हैं बाहर, ठीक है। और लेडिग सेल का मेन काम होता है to synthesize a testicular hormone called as androgen. और ये कौन सा एंड्रोजन है बच्चों जो मेल में सबसे ज्यादा पॉपुलर होता है, जो मेल को सबसे ज्यादा जरूरी होता है, वो होता है टेस्टोस्टेरोन। क्या होता है? टेस्टोस्टेरोन। यही टेस्टोस्टेरोन हार्मोन है जो मेल के अंदर रिस्पॉन्सिबल होता है फॉर सेकेंडरी सेक्सुअल कैरेक्टर्स। अगर लड़के के अंदर ये हार्मोन नहीं है तो आप समझ सकते हैं कि कुछ अलग तरह की चीजें देखने को मिलेंगी, ठीक है। अब आते हैं next, other immunologically competent cells are also present in interstitial spaces. अगर इसे मैं साधारण भाषा में लिखूं तो ये डब्ल्यूबीसीज की बात कर रहा है। तो डब्ल्यूबीसी सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल के अंदर होते हैं या बाहर होते हैं? यस, ये बताइए। हम्म, कहां होते हैं? बाहर होते हैं, ये याद रखो, ठीक है। अब आते हैं नेक्स्ट पे, चलो। The male sex accessory ducts include, जो मेल के एक्सेसरी डक्ट्स है उसमें कौन कौन सी आ रही है? Rete testis, vasa efferentia, epididymis, vas deferens. अब neet में क्वेश्चन कैसे आ सकता है कि इसमें इजैकुलेटरी डक्ट लिख दे, इसमें यूरेथ्रा लिख दे, तो आपने इसको कैसे याद रखना है? एक्सेसरी डक्ट में से वही डक्ट आएंगी जिसमें सिर्फ और सिर्फ एक्सक्लूसिवली स्पर्म रहता है। क्या रहता है? ओनली स्पर्म, यानी कि इन डक्ट्स में किसी और चीज की मिलावट नहीं है। ना इन डक्ट्स में सेमिनल फ्लूइड है, ना ही इसमें प्रोस्टेट का फ्लूइड है, ना ही इसमें बल्बोयूरेथ्रल का फ्लूइड है। तो इसे neet एग्जाम तक कैसे याद रखेंगे कि ये वो डक्ट सिस्टम है जिसमें सिर्फ और सिर्फ स्पर्म रहेगा, कोई भी तरह की मिलावट नहीं होगी, क्योंकि मिलावट अगर हुई तो कुछ और ही बन के निकलेगा मेरे बच्चों। यस, ठीक है, चलो। The seminiferous tubules of the testis open into vasa efferentia. अब इसको क्या करते हैं, हम यहाँ पे इसका फ्लो चार्ट लिखते हैं। मैं चाहूंगी सारे बच्चे मेरी हेल्प करें, बड़ा मजा आएगा, ठीक है। आ जाओ, यहाँ फ्लो चार्ट लिखते हैं साइड में। Now route Map of sperm. तो बच्चों स्पर्म बनता कहाँ है, चलिए मैम के साथ सब बोलेंगे और मैम के साथ ही बनाएंगे क्योंकि 2016 में ऐसा सेम क्वेश्चन neet में आया हुआ है। कहाँ बनता है स्पर्म मेरे बच्चों? स्पर्म बनता है सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल्स में। कहाँ बनता है बच्चों? सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल्स में बनता है स्पर्म, ठीक है। जब सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल में स्पर्म बन जाता है तो उसके बाद कहाँ जाता है मेरे बच्चों? वो जाता है रेटे टेस्टिस में। रेटे टेस्टिस के बाद कहाँ जाता है वो? वासा एफ्रेंशिया में। कहाँ जाता है बच्चों वो? वासा एफ्रेंशिया। वासा एफ्रेंशिया के बाद वो कहाँ जाता है? हाईली कॉइल्ड ट्यूब्यूल जिसका नाम है एपिडिडाइमिस। क्या नाम है इसका? एपिडिडाइमिस। ये जो एपिडिडाइमिस होती है ये पेयर्ड स्ट्रक्चर होती है, यानी कि ये दो डक्ट्स होती है। उसके बाद एपिडिडाइमिस के बाद ये कहाँ जाता है? Vas deferens. कहाँ जाता है बच्चों? ये वास डिफरेंस जो कि पेयर्ड है। वास डिफरेंस के बाद अब ये कहाँ जाएगा? Ejaculatory duct. कहाँ जाएगा बच्चों अब? Ejaculatory duct. Ejaculatory duct भी हमारी पेयर्ड है, बट इजैकुलेटरी डक्ट में क्या सिर्फ स्पर्म होता है या सिक्रीशन ऑफ सेमिनल वेसिकल भी होता है? ये चीज है इंपॉर्टेंट। यस मेरे बच्चों, तो यानी कि इजैकुलेटरी डक्ट में हमारे पास स्पर्म तो है ही है, plus secretion of seminal vesicle भी होता है इजैकुलेटरी डक्ट में। अब इजैकुलेटरी डक्ट से ये जाएगा urethra. Urethra is a unpaired duct, ये सिंगल डक्ट होते हैं which is urinogenital duct. इसके पास सिक्रीशन होता है seminal vesicle, prostate gland and bulbourethral gland. फिर फाइनली बाहर होता है थ्रू यूरेथ्रल मियाटस। कहां से बाहर हो रहा है? यूरेथ्रल मियाटस की मदद से बाहर जा रहा है। ठीक है मेरे बच्चों, यही चीज पूरी यहां पे लिखी हुई है कि it opens into epididymis, posterior of each testis, the epididymis leads to vas deferens that ascend to the abdomen and loops over the urinary bladder. It receives a duct from seminal vesicle and opens into urethra as a ejaculatory duct. These ducts store and transport, store and transport the sperm from the testis to the outside. ठीक है बच्चों, ये पूरा लिख लिया हमने फ्लो चार्ट। किसी को कोई भी यहां तक दिक्कत? यस गाइस, चलिए अब आगे चलते हैं। The penis is a main external genitalia. It is made up of a special tissue that helps in excretion of the penis, erection of the penis. Oh, sorry, <laughs> excretion पढ़ लिया, क्या हो गया है? कब मैं बता रही हूँ ना, कल से मेरी बहुत तबीयत खराब है। यस, बट मैं आज छुट्टी सिर्फ इसलिए नहीं ली कि आपको लगेगा कि यार मैम फिर गायब हो गई। वैसे गायब तो मैं कभी <laughs> अभी तक तो नहीं हुई थी, बट सच बता रही हूँ मेरी तबीयत कल इतनी खराब थी कि वॉमिटिंग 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 चली जा रही थी बस। हम्म, थोड़ा सा मैम के साथ एडजस्ट कर लो, ठीक है। यस, इरेक्शन क्या होता है, इस वर्ड को समझाना पड़ेगा। इरेक्शन क्या होता है? इनलार्जमेंट ऑफ पीनिस को क्या कहते हैं? इरेक्शन। क्या कहते हैं बच्चों? इनलार्जमेंट ऑफ पीनिस, यानी जो पीनिस का साइज होता है जब वो बड़ा हो जाता है तो उसको इरेक्शन कहते हैं। ठीक है, क्या होता है बच्चों? Enlargement of penis is called as erection. अब आप कहेंगे मैम ऐसा कैसे होता है, कई बार बच्चे पूछते हैं यार, वो नहीं पूछ पाते, ठीक है, यस, अपने टीचर से। तो मैं आपको बताती हूँ बच्चा होता क्या है इसमें, सब कुछ ना आपकी सोच के ऊपर होता है। लड़का सोचता है, ठीक है, हॉर्मोन्स निकलते हैं जिसके कारण जो बॉडी का ब्लड है वो पीनिस में भेज दिया जाता है, तो ब्लड बढ़ता जाता है, उसका साइज बढ़ता जाता है, जैसे गुब्बारा होता है, ठीक है मेरे बच्चों, बस इरेक्शन हो जाता है। सारा खेल किसका है मेरे बच्चों? सोच का। सारा खेल किसका है बच्चों? सोच का, ठीक है, यस। चलो आ जाओ। So erection of the penis to facilitate insemination. Insemination का मतलब क्या होता है? ट्रांसफर ऑफ स्पर्म, ठीक है। Now the enlarged end of the penis called the glans penis is covered by a loose fold of skin called foreskin, या इसी को हम क्या कहते हैं? प्रेप्यूस। क्या कहते हैं बच्चों इसे? Prepuce. The male accessory glands include seminal vesicle, prostate, bulbourethral. जो इसकी सिक्रीशंस होती है उसमें तीन चीजें जिसमें neet में सबसे ज्यादा क्वेश्चन आता है बच्चों कि इसमें क्या क्या होता है। फ्रक्टोज होता है एनर्जी सोर्स, कैल्शियम होता है और सर्टेन एंजाइम्स होते हैं, ठीक है बच्चों। और जो बल्बोयूरेथ्रल है उसका काम क्या है? To lubricate the passage of, yes, to lubricate the passage of urethra. आप देखो होता है क्या, आप ध्यान से सुनो, बहुत मजेदार कहानी सुनाते हैं तुम्हें, बहुत मजेदार कहानी। यस फाइन, I am fine. देखो यूरिन गया, जो पूरी लाइनिंग है वो जलजली हो गई, जलता है जिया। अब क्या है, स्पर्म को आना है, स्पर्म कहेगा यार यहाँ बहुत जलन है, जहाँ जलन होती है ना मैं तो वहां काम करता नहीं, क्योंकि जलन में अपन को अच्छा लगता नहीं, ठीक है मेरे बच्चों, यस। तो अब क्या होता है कि बल्बो यूरेथ्रल आते कहते कोई नहीं जी कोई नहीं, अभी साफ कर देता हूं। ये देखो ये पूरा लुब्रिकेट करता है अच्छे से, ऐसे पैसेज को अच्छे से लुब्रिकेट करता है। अब क्या होएगा, आओ जी आओ, यस पधारो मारे देश। तो अब क्या है, अब जो स्पर्म है फटाफट से आएगा। अब वो कहता है कि अब मुझे जलन नहीं होगी। उसका रीजन क्या है, क्योंकि पूरा पैसेज जो यूरिन से एसिडिक हो गया था अब उसे न्यूट्रलाइज कर दिया जाएगा। तो न्यूट्रलाइज करने से क्या होगा, जो स्पर्म है वो बिल्कुल सही सलामत पहुंच जाएंगे अपनी डेस्टिनेशन तक। वरना क्या होगा बेटा, जलन से जाएंगे तो ऐसे ऐसे जाएंगे ना, आ, जल गया जल गया जल गया, ठीक है। तो इसीलिए न्यूट्रलाइज करना बहुत जरूरी है। और न्यूट्रलाइजेशन के लिए क्या आता है मेरे बच्चों, वो आता है बल्बो यूरेथ्रल ग्लैंड का सिक्रीशन। याद रखना इस बात को, ठीक है। चलो अब ये वाला डायग्राम हम कर चुके हैं, अब आते हैं फीमेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम। बस इतना ही दिया है एनसीईआरटी में। चलो आओ थ्री डी पे चलते हैं अब इसके भी। आ जाओ। थ्री डी देखने से क्या होता है ना, बच्चों को विजुअलाइज हो जाता है, फटाफट से हम पढ़ लेते हैं एनसीईआरटी, फिर अब आप को रिलेट कर पा रहे हो अच्छे से, ठीक है। रुको, बच्चों ने देख लिया कल रिप्रोडक्टिव हेल्थ में भी थ्री डी होगा। हम्म, मजा आएगा। बहुत बदमाश हैं सबके सब, पूछो मत। यस, चलो आ जाओ भाई, अब आ जाओ भाई, फीमेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम पे आ चुके हैं। बिल्कुल एनसीईआरटी से पढ़ेंगे कि क्या होता है फीमेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम, क्या क्या पार्ट्स इसके अंदर हैं, ठीक है। चलो आ जाओ देखते हैं इधर। ये फीमेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम है, आओ इसे अच्छे से देखते हैं मेरे बच्चों, आ जाओ। ये देखो, अब यहाँ पे फीमेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम में जो प्राइमरी सेक्स ऑर्गन है वो कौन है? क्या वो टेस्टिस है? आप कहेंगे नहीं मैम, तो फिर वो कौन है? वो है वन पेयर ऑफ ओवरी। क्या है बच्चों वो? वन पेयर ऑफ ओवरी है। ये आपकी ओवरी है, ये वो ओवरी है जिसके अंदर ओवा भी बनेगा, जिसके अंदर हार्मोन्स भी बनेंगे, ओवा भी बनेगा, हार्मोन भी बनेगा। तो ओवा हार्मोन जब दोनों बनेंगे ओवरी के अंदर तो उसे हम क्या कहेंगे? प्राइमरी सेक्स ऑर्गन, ठीक है। अभी ओवा बन तो गया है, बट वो कहते हैं नहीं मुझे जीना है, ठीक है। तो वो क्या करती है, ओवा यहाँ की दीवारों को तोड़ के निकल जाती है। जब वो दीवारों को तोड़ के निकलती है तो उस प्रोसेस को ओव्यूलेशन कहते हैं। क्या कहते हैं बच्चा पार्टी उस प्रोसेस को? ओव्यूलेशन कहते हैं उस प्रोसेस को, ठीक है बच्चों। यस, अब क्या है, ओवा चला गया है, अब क्या है, दीदी भटक रही है, कहां जाऊं कहां जाऊं कहां जाऊं कहां जाऊं, ठीक है। यानी कि जो ओवा है पहले एब्डोमिनल कैविटी में आता है, बट उस एब्डोमिनल कैविटी से उस ओवा को पकड़ने के लिए मुझे क्या चाहिए बच्चों? क्या चाहिए? फिंगर्स चाहिए। क्या चाहिए मेरे बच्चों? फिंगर्स। ये जो फिंगर लाइक स्ट्रक्चर्स आपको यहाँ पे दिख रहे हैं, इनका नाम क्या है? फिम्ब्रे। क्या नाम है इनका? Fimbriae. Fimbriae are finger like projections. किसको पकड़ने के लिए? ओवा को पकड़ने के लिए। किसको पकड़ने के लिए? ओवा को पकड़ने के लिए, ठीक है। अब यहां से देखो क्या होगा, यहां पे देखिए, अब देखिए यहां पे एक ओपनिंग दिख रही है बच्चों, can you see this opening? मैं यहाँ पे इसको एक बार थोड़ा सा लेबल कर देती हूँ, आपको और अच्छे से दिखेगी। ये ओपनिंग सब बच्चों को दिख रही है, ये ओपनिंग, ये जो ओपनिंग है इसको कहते हैं ऑस्टिया। इस ओपनिंग को क्या कहते हैं बच्चों? ऑस्टिया। तो जो हमारा ओवम है, ओवा, वो यहां से निकल के इस ऑस्टिया के माध्यम से एक फनल शेप स्ट्रक्चर में जा रहा है। वो फनल शेप स्ट्रक्चर का नाम है इनफंडिबुलम। क्या नाम है उस फनल शेप स्ट्रक्चर का नाम? इनफंडिबुलम। यहां से ये ओवा और ऊपर जा रहा है जहां पे ये अपने मजनू का वेट करेगी, ठीक है। किसका वेट करेगी? मजनू का। और मजनू कौन है? स्पर्म। तो अगर यहां पे स्पर्म आया एम्पुला में तो फर्टिलाइजेशन होगी, अगर नहीं आया तो फर्टिलाइजेशन नहीं होगी, ठीक है बच्चों। तो यानी कि ampulla is a site for fertilization. Ampulla किसका साइट है बच्चा पार्टी? फर्टिलाइजेशन का साइट है। किसका साइट है? एम्पुला फर्टिलाइजेशन का। अब अगर मान लो कि यहाँ पे फर्टिलाइजेशन हो गई तो आप दोनों लैला मजनू कहाँ जाएंगे? इस्थमस। तो ये जो पतली सी ट्यूब लाइक स्ट्रक्चर आपको दिख रहा है इसे क्या कहते हैं? इस्थमस। क्या कहते हैं बच्चों इसको? इस पतले से ट्यूब लाइक स्ट्रक्चर को क्या कह रहे हैं? इस्थमस।
ठीक है बच्चों, अब आगे चलते हैं। ये वाला जो पार्ट है, अब क्या हुआ, फर्टिलाइजेशन हो चुकी है। फर्टिलाइजेशन के बाद कहां जाएगा बच्चा पार्टी? इस्थमस जाएगा। और अब उसको बड़ा होना है, बड़ा होने के लिए बड़ा स्कूल जाना पड़ेगा। वो बड़े स्कूल का नाम क्या है? ये देखिए, उसका नाम है यूट्रस। ये है यूट्रस का सबसे चुनिंदा हिस्सा। अगर यहां पे बच्चा इंप्लांट होता है तो बच्चे को ग्रो करने की बहुत सारी जगह मिलती है। तो अगर हम देखें बेस्ट साइट फॉर इंप्लांटेशन वो है फंडस। बट अगर बच्चा मान लीजिए यहां पे इंप्लांट कर गया, अब देखिए आपने ऐसा सुना होगा जरूर, अगर मान लीजिए बच्चा यहां पे इंप्लांट हो गया, यहां पे, तो उसके नीचे आने के चांसेस ज्यादा है। This leads to miscarriage. यही वो कंडीशन होती है जब महिला को बोल दिया जाता है आपको बेड रेस्ट है, आप ज्यादा उठिए मत, हिलिए मत, डुलिए मत, कूदिए मत, मत कीजिए। बट कुछ फीमेल्स ऐसी भी होती है कि भाई वो विम्बलडन खेलती हैं। क्यों विम्बलडन खेलती है? क्योंकि शायद भगवान की लीला ऐसी रही होगी कि उनका इम्प्लांटेशन यहां हुआ होगा। यहां सेफ है मेरे बच्चों, यहां सेफ नहीं है। बट अगर यही इंप्लांटेशन फेलोपियन ट्यूब में हो जाए या एब्डोमिनल कैविटी में हो जाए इंप्लांटेशन, यूट्रस के अलावा अगर इंप्लांटेशन कहीं पे भी हो रहा है तो उसको क्या कहते हैं? एक्टोपिक प्रेगनेंसी। क्या कहते हैं बच्चा पार्टी उसको? एक्टोपिक प्रेगनेंसी। ठीक है, यस, एक्टोपिक प्रेगनेंसी उसको कहेंगे। क्यों कहेंगे? क्योंकि यहां पे बच्चा बढ़ने की जगह नहीं है, यहां बच्चा बढ़ने की जगह नहीं है। अगर यहाँ पे जगह है तो न्यूट्रिशन कहां से लाओगे, कहां से दोगे उसे खाना पीना बढ़ने के लिए, है ही नहीं। तो ऐसा बच्चा सर्वाइव नहीं करता है, मिसकैरेज हो जाता है, एक्टोपिक प्रेगनेंसी उसे कहते हैं। तो इसलिए अगर बच्चे की इंप्लांटेशन की साइड कोई बहुत ही शानदार है तो वो आपको याद रखना है यूट्राइन फंडस है। ठीक है मेरे बच्चों, चलो अब आगे चलते हैं, आ जाओ, चलो अब आगे चलते हैं। ये यूट्राइन कैविटी है जहां पे बच्चा ग्रो करेगा। अब देखिए यहाँ पे कुछ मेम्ब्रेन आपको दिख रही है, सबसे अंदर वाली है। मैं इसको एंडोमेट्रियम बोलूं, मायोमेट्रियम बोलूं या पेरीमेट्रियम बोलूं, क्या बोलूं इसको? लोकेशन से देखो बच्चों, रटने का कोई मतलब नहीं है, आपको रटना नहीं है, आपने समझना है। ये सबसे अंदर है, ये देखिए दोनों सबसे अंदर है, तो जो सबसे अंदर होती है उसे एंडोमेट्रियम कहेंगे। एंडोमेट्रियम वो लेयर है विच सपोर्ट्स इंप्लांटेशन, यही तो बच्चा आके चिपक रहा है। तो एंडोमेट्रियम क्या है? मां है। क्यों मां है? क्योंकि ये ग्लैंडुलर होती है, यही न्यूट्रिशन देती है बच्चे को ग्रो करने के लिए। ठीक है, फिर अब आगे चलते हैं, आ जाओ। अब एंडोमेट्रियम के बाद ये बीच वाली मोटी मांस की चपटी लेयर आपको दिख रही है, मसल्स है इसमें। क्या है बच्चों इसमें? मसल्स, ये सारी मसल्स है। ये वो मसल्स है जो दम लगाएगी, अच्छा यानी कि बाहर बच्चा निकालने के लिए। ठीक है बच्चों, तो यहाँ पे क्या है, बार बार दम लगाया जाएगा, बच्चा यहाँ से बाहर निकलेगा इधर से। तो ये जो हिस्सा है इसे मायोमीट्रियम कहते हैं, ठीक है, क्योंकि ये मसल से बनी है, स्मूथ मसल से। वहीं पे जो सबसे बाहर वाली लेयर है जो इन दोनों को प्रोटेक्ट की हुई है उसका नाम है पेरीमीट्रियम। क्या नाम है उसका? पेरीमीट्रियम। अब देखो यहाँ पे ये देख रहे हो सर्विकल कैनाल कितना छोटा सा है, ये देख रहे हो कितना छोटा सा है सर्विकल कैनाल, सो स्मॉल। इसके अंदर सर्विकल फ्लूइड होता है, वो फ्लूइड जैसे ही स्पर्म आता है वो कहता है भाग यहाँ से, भाग नालायक, ठीक है। क्यों कहता है भाग यहाँ से? क्योंकि वो नहीं चाहता कोई चीज ऊपर जाए। ये चौकीदार है यहाँ का, देखो सी से चौकीदार, सी से सर्विकल कैनाल, सी से सर्विकल फ्लूइड। ये इंपीड करता है स्पर्म के मूवमेंट को। जैसे आता भाग यहाँ से, जैसे मम्मी अगर एक्टिव हैं तो मम्मी बिल्कुल भी कोमल के फ्रेंड को अंदर आने नहीं देंगी, ठीक है। मम्मी कहेंगी बेटा बाहर बाहर पढ़ा करो, तुम स्कूल में पढ़ा करो, घर के आसपास मत दिखा करो तुम बस, ठीक है। ये काम यहाँ पे होता है। ये इतना थिक होता है कि स्पर्म को ऊपर आने नहीं देता, बट कुछ बदमाश होता है इनमें से, ठीक है। जो बदमाश होता है ना वो इसको क्रॉस कर जाता है और वही क्रॉस करके लाइफ में कुछ कर गुजरता है। तो बेटा देखो रोकने के लिए तो बहुत चीज मिलेगी जिंदगी में, बट आपको बदमाश बनना पड़ेगा। जब बदमाश बन जाओगे तो रुकावटों को चीर दोगे और फिर वहीं से neet क्लियर कर लोगे, ठीक है। तो बिना बदमाशी के ना पहले कुछ हुआ था ना आज कुछ होगा, ठीक है। चलो अब यहाँ पे आते हैं, ये cervical canal with cervical fluid. अगर आप यहाँ पे देखोगे स्फिंक्टर मसल्स है, ये ऐसी होती है, देखो बिल्कुल ऐसी शेप की, देखो ये दिख रही है ऐसी, मैं हमेशा ऐसे आपको विजुअलाइज कराती थी। ये बच्चे को होल्ड कर रही है ऊपर, बच्चे को होल्ड, अगर ये खुल गई तो बच्चा बाहर आ जाएगा, प्री मेच्योर डिलीवरी, बच्चा पहले आ गया समय से। रिलेट कर पा रहे हो कुछ? तो ये सबसे पावरफुल स्फिंक्टर मसल होती है, क्योंकि अगर ये नहीं होल्ड करेगी तो बच्चा पहले ही बाहर आ जाएगा। समझ आया नहीं आया? प्री मेच्योर डिलीवरी, सातवें महीने में बच्चा हो गया, समझो बात को, ठीक है। अब देखो, अब ये जो बड़का दिख रहा है आपको नीचे का हिस्सा, जो काफी खाली हिस्सा आपको दिख रहा है, ये खाली हिस्सा आपको दिख रहा होगा, ये कुछ और नहीं बल्कि वजाइना है, ठीक है। यस, क्या है ये? वजाइना। ये देखिए कितना बड़ा हॉलो कैविटी शेप्ड स्ट्रक्चर है। वजाइना की जो एपिथेलियम होती है वो बिल्कुल मुँह वाली होती है, ठीक है। Yes, non keratinized stratified squamous epithelium. इस वजाइना वाले हिस्से में कोई भी ग्लैंड नहीं होता है, ठीक है। बड़ी एसिडिक होता है because of the bacterial activity. ये जो हमारा एसिड है, लैक्टिक एसिड जो यहाँ बना है, वो प्रिवेंट करता है कि और तरह के बैक्टीरिया आके यहाँ पे इंफेक्शन ना करे, ठीक है मेरे बच्चों। तो this entire canal is called as vagina. तो cervix and vagina together forms dash.
Together forms dash. वो डैश क्या है जल्दी से बताइए चैट बॉक्स में। क्या कहते हैं उस डैश को? बर्थ कैनाल। क्या कहते हैं बच्चों उसको? बर्थ कैनाल कहते हैं। ठीक है, क्या कहते हैं उसको? Birth canal. अब छोटा सा एक पैराग्राफ एनसीईआरटी में दिया हुआ, एक सेकंड पानी पी ले बच्चों, आ जाओ। अब यहाँ पे आते हैं। ये है एक्सटर्नल जेनिटेलिया ऑफ फीमेल, इसे प्यूडेंडम भी कहते हैं, इसे वल्वा भी कहते हैं। ठीक है मेरे बच्चों, यस। क्या है ये? External genitalia of female, vulva, pudendum, तीनों चीजें ही सही हैं, तीनों चीजों से ही neet में क्वेश्चन आ सकता है। ठीक है, अब अगर हम फीमेल एक्सटर्नल जेनिटेलिया को देखें तो सबसे पहले जो मोटा कुशन वाला स्ट्रक्चर है, ये कुशन वाला स्ट्रक्चर, इसे कहते हैं मॉन्स प्यूबिस। ये फैटी टिश्यू से बना होता है फीमेल की सुरक्षा के लिए। ठीक है बच्चों, यस। अब देखो ये है लेबियम मेजोरा। इस मॉन्स प्यूबिस से दो मोटे फोल्ड्स निकल के आ रहे हैं। इन दोनों इन दोनों मोटे फोल्ड्स को क्या कहते हैं? लेबिया मेजोरा। ठीक है बच्चों, इन्हीं लेबिया मेजोरा की छत्र छाया में दो और पिंक कलर के फोल्ड्स आपको दिख रहे हैं, जिसे कहते हैं लेबिया माइनोरा। तो सबसे पहले आओ इसको ऐसे समझ लो कि जो ये मोटा स्ट्रक्चर, इसका नाम क्या है? मॉन्स प्यूबिस। इससे जो दो मोटे होठ निकल के आ रहे हैं उसका नाम है लेबिया मेजोरा। लेबिया मेजोरा की छत्र छाया में दो पिंक कलर के होठ हैं जिनको कहते हैं लेबिया माइनोरा। ठीक है मेरे बच्चों, अब इसके अंदर और चले तो यहाँ पे दो तरह की क्या है, ओपनिंग है। ये वाली ओपनिंग वजाइनल ओपनिंग है जो कि बड़की ओपनिंग है। ये वाली जो ओपनिंग है ऊपर वाली, ये छोटी ओपनिंग है, अगर आपको दिख रहा है, ये वाली दिख रही है, लाओ मैं थोड़ा सा दिखा दूं, ये वाली दिख रही है, ये वाली, ये छोटी ओपनिंग है, छोटी, ये वाली देखो, ये वाली छोटी ओपनिंग है, इसे यूरेथ्रल मियाटस कहते हैं क्योंकि यहां से यूरिन बाहर आएगा। इसी यूरेथ्रा के आसपास बहुत सारे ग्लैंड होते हैं। क्या होते हैं बच्चों? बहुत सारे ग्लैंड होते हैं इसी के आसपास, और इन ग्लैंड्स को हम कहते हैं पैरायूरेथ्रल ग्लैंड। क्या कहते हैं मेरे बच्चों इनको? Paraurethral gland. ये जो ग्लैंड का सिक्रीशन है उनका काम है to reduce the acidity around urethra. क्या कर रहे हैं? देखो बेटा, यहां से यूरिन तो निकलेगा ही, थोड़ा ड्रॉप की फॉर्म में भी गिरेगा, अभी इतना एसिडिक हो जाएगा तो जलजला होगा, तो भगवान कहें कि कुछ तो करना पड़ेगा इसकी एसिडिटी को कम करने के लिए। वहां तो बल्बो यूरेथ्रल दे दिए थे, तो यहाँ पे भगवान दे दिए पैरायूरेथ्रल ग्लैंड। इनका काम क्या है? जब जब यूरिन आएगा ये एक्टिवेट हो जाएंगे और सिक्रीशन रिलीज करेंगे, जिससे क्या है पूरा का पूरा एसिडिटी कम हो जाएगा। ठीक है मेरे बच्चों, अब आते हैं ये रहा वजाइनल ऑरिफाइस, ये बहुत बड़ी ओपनिंग है, इसके आसपास भी ग्लैंड होते हैं, ठीक है, जो इसको लुब्रिकेट करते हैं। और जो वो ग्लैंड्स हैं वो कौन से बच्चों? Bartholin gland.
कौन सा ग्लैंड है बच्चा पार्टी? Bartholin gland. ये जो बार्थोलिन ग्लैंड है इसका सिक्रीशन कब होता है? जब महिला कुछ कुछ सोचती है, ठीक है, महिला ने कुछ कुछ सोचा, हम्म, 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 ठीक है, अब यहाँ से सिक्रीशन शुरू हो जाएगा। जैसे जैसे सिक्रीशन होगा the entire area will be activated, जिससे कि जो कॉपुलेशन का क्वाइटस का प्रोसेस है वो स्मूथ हो जाएगा। अगर ये एक्टिवेट नहीं हो रहे हैं तो प्रोसेस टफ हो जाएगा, ठीक है बच्चों। अब देखो ये वजाइनल ऑरिफाइस है, वजाइनल ऑरिफाइस यहीं से बच्चा भी बाहर आता है, यहीं से वजाइनल ब्लीडिंग भी बाहर आती है। दो चीजें यहाँ से बाहर आ रही है, एक तो वजाइनल ब्लीडिंग यानी कि जो मेंस्ट्रुअल ब्लड है वो भी यहीं से बाहर आता है, और चाइल्ड जो बच्चा है वो भी यहीं से बाहर आएगा। तो ये दो काम है। अभी क्या होता है, कुछ लोग फर्जीवाड़ा एक चीज बना के बैठे हैं लाइफ में, वर्जिनिटी, ठीक है बच्चों। कहते हैं जो महिला है वो वर्जिन है क्योंकि यहाँ पे जो वजाइनल ओपनिंग है वो एक मेम्ब्रेन से कवर्ड है जिसका नाम है हाइमेन। अगर महिला के पास हाइमेन नहीं है तो यानी फीमेल जो है वर्जिन नहीं है। तो मर चप्पल ऐसे को, मर चप्पल, क्योंकि आजकल जो महिलाओं का जीवन है वो बहुत ही शानदार हो चुका है। उसके हिसाब से महिलाएँ स्विमिंग भी करती है, साइकिलिंग भी करती हैं, जिम भी जाती हैं, जिम्नास्टिक भी करती हैं, सब कुछ करती हैं। तो जब लड़कियाँ तो तोहर को चेक नहीं कर रही तो तुम भी ज्यादा उंगली मत उठाओ, ठीक है। यही एनसीईआरटी देसी भाषा में बताने की जरूरत कर रही है, ठीक है मेरे बच्चों। तो ये पूरा समझ में आया नहीं आया? Is it clear to everyone? पूरा को पूरा स्ट्रक्चर, क्योंकि यही सब एनसीईआरटी में लिखा हुआ है, ठीक है। ये है फीमेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम। अब चलते हैं आगे, मेमरी ग्लैंड्स, ये भी हमें पढ़ने हैं, ठीक है। फिर उसके बाद एनसीईआरटी पढ़ लेंगे। यस, आप प्रतीक, जेनजी के ऊपर ज्ञान मत दो क्योंकि तुम जेन वाई हो। जब तक neet क्लियर नहीं होगा ये वाई बदलेगा नहीं बेटा, तब तक तुमसे सब पूछेंगे क्या कर क्या रहे हो तुम लाइफ में। तो इसलिए अभी आप जेन वाई हो, जेन जी वो है जिन्हें अभी जेन वाई बदलेंगे। देखो स्टेजेस है, जेन जी जेन वाई में बदलेगी, जेन वाई जेन एक्स पे जाएगी, ठीक है। यस, हम जेन एस हैं, सक्सेसफुल, ठीक है। यस मेरे बच्चों, चलो अब आगे चल रहे हैं। ये हमारे मेमोरी ग्लैंड्स, ठीक है। मैमल्स है हम, मैमल्स। तो मैमल्स के पास एक बड़ा ही शानदार फीचर होता है मेमोरी ग्लैंड का, ठीक है। हर मैमल के पास मेमोरी ग्लैंड है, ट्रू और फॉल्स? आप कहेंगे मैम ट्रू, ठीक है। चाहे वो मेल हो उसके पास भी मेमोरी ग्लैंड है, चाहे फीमेल हो उनके पास भी मेमोरी ग्लैंड है, सबके पास होता है मैमल्स में, ठीक है। तो ये है हमारे मेमोरी ग्लैंड्स। ये जो मेमोरी ग्लैंड्स हैं, are they modified exocrine gland और are they modified endocrine gland? बड़ा बेसिक क्वेश्चन मैं पूछ रही हूँ, जल्दी से आप बता सकते हैं चैट बॉक्स में। कम ऑन गाइस। हम्म, आज तो नींद नहीं आएगी किसी को, कहना नहीं चाहिए, बदमाश बहुत हो तुम सब। यस, क्लिटोरिस का क्या फंक्शन है? फीमेल में इरेक्शन रिड्यूस हो चुका है, इरेक्टाइल टिश्यू, बट फीमेल का जो एक्साइटेड स्पॉट है वो क्लिटोरिस होता है, ठीक है। ये क्या है? मॉडिफाइड एक्सोक्राइन, क्योंकि यहाँ पे आपको डक्ट्स बहुत सारी दिख रही होंगी अगर आप अपनी आंखें खोल के देख रहे हैं तो, ठीक है मेरे बच्चों। तो ये क्या मॉडिफाइड एक्सोक्राइन ग्लैंड। अगर हम देखें तो यहाँ पे सबसे पहले आपको ये एल्वोलाई दिख रहे होंगे, दिख रहे हैं बच्चों सबको? Everybody can see this alveoli, गुच्छे दिख रहे हैं आपको, पिंक कलर के गुच्छे। सबको क्लास में ये पिंक कलर के गुच्छे दिख रहे हैं या नहीं दिख रहे हैं? ये जो पिंक कलर के गुच्छे हैं इन्हें एल्वोलाई कहते हैं। एल्वोलाई वो साइट है मेमोरी ग्लैंड की जहां पे मिल्क बनेगा भी और स्टोर भी होगा। ये सेम चीज लेके एनसीईआरटी ने, ठीक है बच्चों, यस। तो एनसीईआरटी कहती है कि ये जो एल्वोलाई के गुच्छे हैं यहीं पे मिल्क सिंथेसाइज भी होगा और स्टोर भी होगा, ठीक है। अब जब मिल्क बन जाएगा और स्टोर हो जाएगा, ठीक है, तो वो डक्ट से बाहर आएगा। तो ऐसे गुच्छे एक, दो, तीन, चार, ऐसे पंद्रह से बीस गुच्छे लगे होते हैं जिन्हें हम कहते हैं मेमोरी लोब्यूल्स। क्या कहते हैं? पंद्रह से बीस लोब्स होते हैं, लोब्यूल्स होते हैं। अब जब एल्वोलाई से मिल्क बन जाएगा तो बाहर निकलेगा कहां से? मेमोरी डक्ट से, फिर वो जाएगा एम्पुला में, फिर लैक्टिफेरस डक्ट और निपल से बाहर आ जाएगा। मिल्क बनाने का काम किसका मेरे बच्चों? मिल्क बनाने का काम किसका है? प्रोलैक्टिन या ऑक्सीटोसिन? क्या सही आंसर होगा? मिल्क बनाने का काम है प्रोलैक्टिन का, बट इस मिल्क को बाहर निकालने का काम किसका है? ऑक्सीटोसिन का। तो अगर neet में क्वेश्चन आ रहा है मिल्क इजेक्टिंग हार्मोन कौन सा है, तो आपका आंसर होगा ऑक्सीटोसिन। अगर आप neet में क्वेश्चन आ रहा है मिल्क सिंथेसाइजिंग हार्मोन कौन सा है, ठीक है, यस, मिल्क सिंथेसाइजिंग हार्मोन कौन सा है, तो आपका आंसर होगा प्रोलैक्टिन। ये चीज आपको याद रखनी है, ठीक है। यहीं पे निपल के आसपास डार्क पिगमेंटेड एरिया होता है जिसे एरियोला कहते हैं, जिसपे एरियोलर ग्लैंड्स भी होते हैं छोटे छोटे फॉर लुब्रिकेशन, ठीक है। चलो अब चलते हैं अपनी एनसीईआरटी पे मेरे बच्चों, फिर आगे का आगे देखेंगे चैप्टर। चलिए स्टार्ट करें एनसीईआरटी। हाँ हाँ चलो, अब एक बार एनसीईआरटी और रीड लगा लेते हैं, पूरा का पूरा टॉपिक जो है बिल्कुल दिमाग में बैठ जाएगा, ठीक है। चलो सब अपनी एनसीईआरटी निकालो। The female reproductive system consist of ovaries. Ovaries क्या है हमारी? पेयर्ड होती है, प्लस ये क्या होती है हमारी? प्राइमरी सेक्स ऑर्गन होती है, ठीक है मेरे बच्चों। और इसी में ओवरीज के साथ साथ ओविडक्ट्स भी होती है, यूट्रस भी है, सर्विक्स भी है, वजाइना भी है, एक्सटर्नल जेनिटेलिया, ठीक है, जो कि पेल्विक रीजन में लोकेटेड है। These part of the system along with the pair of mammary gland are integrated structurally and functionally to support the process of ovulation, fertilization, pregnancy, birth and child care. ठीक है, ovaries are the primary female sex organ. क्यों है ovaries primary female sex organ? कोई बता सकता है क्लास में? क्योंकि इनके दो काम है। एक काम क्या है मेरे बच्चों? यस, एक काम क्या है इसका? Yes everyone in the chat section. एक काम है इसका फीमेल गैमीट बनाना, यानी कि ओवम बनाना, और दूसरा इसका काम है स्टेरॉइडल हार्मोन्स बनाना। ये जो स्टेरॉइडल हार्मोन्स है जो ओवरी से बनते हैं वो कौन कौन से बच्चा? यस यस, कौन कौन से मेरे बच्चों? वो है हमारे एक एस्ट्रोजन, दूसरा हमारा प्रोजेस्ट्रॉन, दूसरा हमारा कौन सा बच्चों? प्रोजेस्ट्रॉन। तो ये दोनों हमारे स्टेरॉइडल हार्मोन्स है जो ओवरी में बनते हैं, जिसमें से एस्ट्रोजन किसके लिए रिस्पॉन्सिबल है? Secondary sexual characters of female के लिए। ये रिस्पॉन्सिबल है किसके लिए? Secondary sexual character of female, यानी कि फीमेल के जो सेकेंडरी सेक्सुअल कैरेक्टर है, जैसे कि स्मूथ स्किन हो जाना, ठीक है, जैसे कि मेरे बच्चों वॉइस में चेंज आ जाना, जैसे कि एडिपोसिस, मेमोरी ग्लैंड और बट का साइज इंक्रीज हो जाना, ये सब इसके फीचर्स होते हैं, ठीक है। Now the ovaries are located one on each side of the lower abdomen. Ovary is about 2 to 4 centimeter in length and it's connected to a pelvic wall uterus by ligaments. तो जो ओवरी है किससे कनेक्टेड है? पेल्विक वॉल और यूट्रस से बाय लिगामेंट्स। तो ओवरी किस किस से कनेक्टेड होती है मेरे बच्चों? किस किस से कनेक्टेड होती है ओवरी? यूट्रस से और पेल्विक वॉल से। किसके थ्रू होती है मेरे बच्चों? लिगामेंट से, ठीक है। Each ovary is covered by a thin epithelium which encloses the ovarian stroma. The stroma is divided into two zones, cortex and inner medulla. तो जो ये थिन एपिथेलियम है उसका नाम है ट्यूनिका एल्बुजीनिया। क्या नाम है इसका? Tunica albuginea. और उसके अंदर होती है हमारी जर्मिनल एपिथेलियम। कौन सी एपिथेलियम होती है बच्चों इसके अंदर? जर्मिनल एपिथेलियम, ठीक है बच्चों। चलो अब आगे चलते हैं। ये तो स्ट्रक्चर हमने पूरे कर लिए हैं। Now the oviducts यानी कि फेलोपियन ट्यूब, पेयर्ड या अनपेयर्ड, क्या लिखूं?
क्या लिखें? ओविडक्ट्स फेलोपियन ट्यूब्स पेयर्ड होती है, लिख लो इसके ऊपर, याद रहेगा। Paired. Uterus single, vagina single. Constitute the accessory duct. Each fallopian tube is about 10 to 12 centimeter long. और फेलोपियन ट्यूब की एपिथेलियम पे हर साल neet में क्वेश्चन आता है कि जो ये फेलोपियन ट्यूब है इसके पास कौन सी एपिथेलियम होती है, फेलोपियन ट्यूब के पास कौन सी एपिथेलियम होती है। Very important question for NEET exam. कौन सी है? यस, कौन सी है मेरे बच्चों? हाँ जी, ये हमारी सिलिएटेड कॉलमनार एपिथेलियम। याद रखना है बेटा, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। जब अभी हम मॉक टेस्ट लगाएंगे देखना कितनी बार एक क्वेश्चन आएगा उसमें, ठीक है। Now from the periphery of each ovary to the uterus, the part closer to the ovary funnel shaped is called infundibulum. The edges of the infundibulum po- possesses finger-like projection called fimbriae, which helps in collection of ova after ovulation. तो fingers का काम क्या बताया था मैम ने? Collection of ova, ठीक है। The infundibulum leads to a wider part of the oviduct called ampulla. किसमें खुल रहा है? वाइडर डक्ट में, एम्पुला। यही ampulla is the site of fertilization. क्या है बच्चों ये? यही है हमारी साइट ऑफ फर्टिलाइजेशन, यहीं पे फर्टिलाइजेशन होगी। उसके बाद एक नैरो डक्ट है isthmus which joins with uterus. यहां तक सबको क्लियर है? यूट्रस का दूसरा नाम क्या है? Everyone in the chat section. Uterus का दूसरा नाम है हिस्टेरा, इसका तीसरा नाम है वूम। तो जब हम यूट्रस को बाहर निकाल देते हैं रसोली के कारण, आपने सुना होगा रसोली, रसोली को इंग्लिश में कहते हैं फिब्रॉइड्स, ठीक है। रसोली के कारण जब हम यूट्रस को महिला के शरीर से बाहर निकालते तो उस प्रोसीजर को हिस्टेरेक्टोमी कहते हैं। क्या कहते हैं उस प्रोसीजर को? हिस्टेरेक्टोमी। क्या कहते हैं उसको? हिस्टेरेक्टोमी, जिसे हम कह रहे हैं रिमूवल ऑफ यूट्रस। क्या कह रहे हैं उसे? रिमूवल ऑफ यूट्रस हो रहा है इसमें, ठीक है मेरे बच्चों। अब आते हैं नेक्स्ट पे। The shape of the uterus is like an inverted pear. It is supported by ligaments attached to the pelvic wall. The uterus open into vagina through a narrow cervix. The cavity of the cervix is called cervical canal, which along with vagina forms the birth canal. तो birth canal क्या है बच्चा पार्टी? Yes, birth canal क्या है मेरे बच्चों? Birth canal equals to vagina plus cervix. ये भी neet का PYQ question है, ठीक है। आ जाओ नेक्स्ट, आ जाओ, आ जाओ, हम्म, ठीक है, यस। ओ तन्मय, The wall of the uterus has three layers in the tissue. The external thin membrane, जो सबसे बाहर वाली लेयर है उसका नाम है पेरीमीट्रियम। जो बीच वाली लेयर है जो स्मूथ मसल से बनी है उसका नाम है मायोमीट्रियम। और जो ग्लैंडुलर लेयर है which supports a pregnancy, that is called as endometrium. That lines the uterine cavity. The endometrium undergoes cyclical changes. Can you tell me what kind of cyclical changes, बच्चों? The bleeding, menstrual changes. कौन से चेंजेस? मेंस्ट्रुअल चेंजेस को हम कहते हैं साइक्लिकल चेंजेस, जो हर महीने होता है in the absence of pregnancy. नाजूल पूछ रहा है मैम ये एस्ट्रोजन कैसे बढ़ाते हैं? इमली खा बेटा, इमली खा नाजूल, इमली खा तू बस, इमली और अचार, इमली और अचार कम से कम खाने चाहिए, खट्टाई कम से कम खानी चाहिए। हाँ, अगर ज्यादा खाओगे तो एस्ट्रोजन ज्यादा बनेगा, ज्यादा फीमेल वाले कैरेक्टर्स आएँगे। यस, ठीक है, चलो अब आते हैं नेक्स्ट पे, द एक्सटर्नल जेनिटेलिया जो हमने देखा था। हाइमन का कोई फंक्शन नहीं है, ये दुनिया का सबसे बकलोल फीचर है, ठीक है। यस, महिलाओं को सताने का एक और फीचर है जिसको कहते हैं हाइमन, ठीक है बच्चों, आ जाओ। The female external genitalia includes mons pubis, labia majora, labia minora, hymen and clitoris. ये अभी हमने डायग्राम पूरा देखा ही है। अरे बेटा प्रकृति कोई फंक्शन नहीं है बेटा, क्या कौन सी भाषा में लिख के दूं तुझे, हैं? अम, आजा क्या है, हु, ह, टा, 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 टा। ठीक है, चला जा। Mons pubis is a cushion of fatty tissue covered by skin and pubic hair. तो मॉन्स प्यूबिस एक फैटी टिश्यू से बना है जिसके पास प्यूबिक हेयर भी है। The labia majora are two fleshy folds, ठीक है, which extend down from the mons pubis and surround the vaginal opening. इसी के छत्र छाया में दो पिंक कलर के लिप्स मैम ने बताए थे जिनका नाम है labia minora, are paired folds of tissue under the labia majora, ठीक है। The opening of the vagina is often covered partially by membrane called hymen. The clitoris is a tiny finger-like structure which lies at the upper junction of the two labia minora above the urethral opening. ठीक है, अब देखो, the hymen is often torn during the first intercourse. Torn का मतलब होता है टूट जाना, ठीक है। However, ये सब मैं बता चुकी हूँ, ठीक है। यस, कुछ बच्चे पूछ रहे हैं मैम हेयर क्यों होते हैं प्यूबिक हेयर? क्योंकि तुम हमारे पूर्वज कौन है? एप्स, और एप्स के हर जगह बाल होते हैं, ठीक है बेटा। कुछ तो तुम्हारे अंदर वो भी फीचर रहेंगे ना। यस, वेयर इज थ्री डी? जा पीयूष, तू जाके रियल थ्री डी देख, जा, कोई वेट कर रहा है तेरा, जा जा। हम्म।
चलो आ जाओ, अब आ रहे हैं हम मेमोरी ग्लैंड पे। ये पूरा स्ट्रक्चर हमने देखा है अभी थ्री डी में। अब आते हैं कि एनसीईआरटी ने इसके बारे में लिखा क्या है, ठीक है बच्चों, आ जाओ। हम्म। A functional mammary gland is characteristic of all female mammals. सबके functional female mammals, non-functional male वाके फीचर है, ठीक है। बट होते सबके पास है मेमोरी ग्लैंड्स, ठीक है। लड़कों के अंदर भी गायनेकोमेस्टिया हो जाता है अगर ज्यादा ओवरवेट हो जाए, बहुत ज्यादा सोयाबीन खा ले, हाँ दूर से पता नहीं लगता है फिर तो। इसलिए लड़कों में जब मेमोरी ग्लैंड का साइज बढ़ जाता है तो उसे गायनेकोमेस्टिया कहते हैं। इसलिए थोड़ा कम फैट खाया करो, क्योंकि जैसे इन लोग का मोटापा बढ़ता है तो सबसे पहले वहीं पे ही बढ़ता है, तो बहुत ही बुरा सा लगता है इन लोग को फिर। तो इसलिए अपने आप को बचा के रखे, सतर्क रहे और बिल्कुल सही खाना खाएं, ठीक है। चलो, the mammary glands are paired structure that contain glandular tissue, variable amount of fat. The glandular tissue of breast is divided into 15 to 20 mammary lobes, जिसके अंदर गुच्छे होते हैं एल्वियोलाई के, ठीक है, containing clusters of cell called alveoli. यही वो एल्वियोलाई हैं जिनका काम है सिक्रीट मिल्क करना और स्टोर भी करना इस मिल्क को, ठीक है बच्चों। <coughs> The alveoli open into mammary tubules. The tubules of each lobe join to form a mammary duct. Several mammary ducts join to form a wider mammary ampulla, which is connected to lactiferous duct through which milk is sucked out. ठीक है मेरे बच्चों, तो ये है पूरा मेमोरी ग्लैंड तक का, यहां तक का स्ट्रक्चर। हम्म, अब आते हैं गैमेटोजेनेसिस। ये है असली खिलाड़ी टॉपिक जिसमें हम ब्लैंक स्लाइड का यूज करेंगे। रुको जरा दो मिनट, स्लाइड ऐड करने दो मुझे। पानी पी लो तब तक, पानी पी लो। यस यस मैम, इसका पाथवे लिखवा दीजिए। ओके छवि, अभी लिखवाती हूँ। मैम रिप्स, रिप्स का क्या फंक्शन होता है मेमोरी ग्लैंड में? सपोर्ट। यस, हम्म, ठीक है, यस। पाथवे लिखवा दो पहले, इन्हें चैन नहीं आएगा, रुको। यस, मिल्क का पैसेज बता दूं। आ मेरे बच्चे आजा, तेरे को वही समझाऊं पहले। आओ भाई चलो मैम की हेल्प करो सब। तो यहाँ पे रूट मैप ऑफ मिल्क हम लिखेंगे, ठीक है मेरे बच्चों, बच्चे मैम की हेल्प करेंगे इसमें, आ जाओ। तो सबसे पहले मिल्क बनता कहाँ है एवरीवन? यस, मिल्क बनता और स्टोर कहाँ होता है? एल्वियोलाई में। कहाँ होता है? एल्वियोलाई में। एल्वियोलाई से ये जो मिल्क है सबसे पहले किसमें जाता है? मेमोरी ट्यूब्यूल्स में। किसमें जाता है? मेमोरी ट्यूब्यूल्स में। ये बहुत सारी मेमोरी ट्यूब्यूल्स ज्वाइन करके क्या बनाती है? Mammary duct. क्या बनाती है बच्चों ये? Mammary duct. ये जो मेमोरी डक्ट है ये फूले हुए एरियाज में चली जाती है, वाइडर एरियाज, जिसे हम कहते हैं मेमोरी एम्पुला।
और मैमरी एम्पुला किसमें ज्वाइन करता है? लैक्टिफेरस डक्ट में। किसमें ज्वाइन करता है ये? लैक्टिफेरस डक्ट में। और फाइनली बाहर कहां से आता है? निपल से। ठीक है मेरे बच्चों। अच्छा, यहां पे एक और चीज लिखवा देती हूँ, मिल्क सिंथेसाइजिंग हार्मोन कौन है? मिल्क सिंथेसाइजिंग हार्मोन कौन है बच्चा पार्टी? कौन है? मिल्क बनाने का काम किसका है? यस गाइस, प्रोलैक्टिन। किसका काम है? प्रोलैक्टिन का। मिल्क इजेक्टिंग हार्मोन कौन है? मिल्क इजेक्टिंग हार्मोन कौन है? ऑक्सीटोसिन। कौन है? ऑक्सीटोसिन। ठीक है बच्चों, यहां बस इतने ही सवाल आएंगे इस टॉपिक से, इससे ज्यादा नहीं आएगा। ठीक है, आप फर्स्ट मिल्क भी बता दो, कोलेस्ट्रम कहते हैं, जिसके अंदर एंटीबॉडी होती है, थोड़ा येलो कलर का होता है। ठीक है, बस। अब आते हैं स्पर्मेटोजेनेसिस, यानी कि अब हम करेंगे गैमेटोजेनेसिस, जिसके अंदर हम गैमीट बनाएंगे महिलाओं में भी और पुरुषों में भी। ठीक है मेरे बच्चों, यस। हाँ ma'am please make a video on whole NCERT abbreviations please. देखी नहीं क्या तुमने? फालतू के सेशन मेरे से मत बनवाओ, मैं नोट्स दे दूंगी तुम्हें। है बेटा? बेटा देखो ये ना टाइम वेस्ट सेशन लगता है मुझे बिल्कुल, एब्रीविएशंस आके बनाना ये वो। मेरे पास ना नोट्स बने हुए हैं, I think जो नोट्स तुम्हारे, देखो मैं सेशन लूंगी एक घंटा बर्बाद होगा, ठीक है, वहीं पे तुम्हारे पास नोट्स होंगे, तुम पढ़ तो सब चुके हो मेरे साथ, इतने टाइम से मैं सीरीज ले रही हूँ, ठीक है, तो मेरे पास नोट्स है, मैं टेलीग्राम पे दे दूंगी इस क्लास के बाद, मैंने बनवा रखे हैं तुम्हारे लिए, तुम वहां से देख लेना। टाइम बचाओ यार, टाइम बचाओ जितने हो सकते हैं, क्यों इन फालतू छोटी छोटी चीजों में टाइम वेस्ट करना। अब आ जाओ, सबसे पहले हम करेंगे यहाँ पे स्पर्मेटोजेनेसिस। चलो भाई डेफिनेशन बता दो क्या होता है स्पर्मेटोजेनेसिस। चल भाई स्पर्मेटोजेनेसिस क्या है, ठीक है, हाँ नोट्स में दे दूंगी बेटा, आईजी हो, ई होता है कोलेस्ट्रम में। चल भाई मैं मर गई, सुन के मर गई मैं। चलो भाई स्पर्मेटोजेनेसिस क्या होता है? फॉर्मेशन ऑफ स्पर्म। क्या होता है बच्चों स्पर्मेटोजेनेसिस? जब हम स्पर्म प्रोडक्शन कर रहे हैं, formation of spermatozoa, formation of spermatozoa को हम कहते हैं स्पर्मेटोजेनेसिस। ये जो प्रोसेस है स्पर्मेटोजेनेसिस का, ये प्यूबर्टी के बाद शुरू करूं या प्यूबर्टी से पहले शुरू करूं, कब शुरू करूं बच्चों? तो आपको याद रखना है मेल्स के अंदर आफ्टर प्यूबर्टी शुरू होता है और जिंदगी की आखिरी सांस तक चलता है। यानी कि once they attain their puberty, once their factory is activated, अब जो ये फैक्ट्री है आखिरी दम तक चलेगी। बस इसकी जो वो है, क्या कहते हैं, एफिशिएंसी, प्रोडक्टिविटी वो कम होगी, बट चलेगी आखिरी दम तक मेरे बच्चों, ठीक है। यस, तो आफ्टर प्यूबर्टी क्या होता है, यहाँ पे एक सेल है जिसका नाम है स्पर्मेटोगोनिया। क्या नाम है सेल का मेरे बच्चों? स्पर्मेटोगोनिया। ये जो स्पर्मेटोगोनिया है ये एक तरह का डिप्लॉइड सेल है जिसमें 44 प्लस एक्स वाई है। क्या है बच्चों? 44 प्लस एक्स वाई, ठीक है। यस, अब यहाँ पे माइटोसिस करो या मियोसिस करो, आप बताओ जल्दी से चैट बॉक्स में। हाँ प्रतीक नालायक, यस, हाँ जल्दी बताओ, हम्म बताओ जल्दी से। तो यहाँ पे स्पर्मेटोगोनिया जो है इसमें हम सबसे पहले माइटोसिस करेंगे। क्या करेंगे? माइटोसिस। तो जब माइटोसिस करेंगे तो यहाँ पे हमारे पास दो सेल बन के आएंगे, एक का नाम है स्पर्मेटोगोनिया ए, दूसरे का नाम है स्पर्मेटोगोनिया बी। दूसरे का नाम क्या है बच्चों? स्पर्मेटोगोनिया बी। जो ए है वो हमने रिजर्व स्टॉक में डाल दिया एज अ स्टेम सेल, और बी से जो है अब कार्यक्रम शुरू करते हैं मेरे बच्चों, ठीक है। अब ये जो स्पर्मेटोगोनिया है ये इंक्रीज करेगा अपने साइज में, इंक्रीज इन साइज। तो जब ये अपने साइज में ग्रो करता है by accumulation of proteins, RNA, सब कुछ, तो इसका साइज काफी बढ़ जाता है। और इस बड़े हुए साइज के फूले हुए सेल को क्या कहते हैं? प्राइमरी स्पर्मेटोसाइट। क्या बोलते हैं बच्चों? यस, हाँ बताओ बताओ बताओ, प्राइमरी स्पर्मेटोसाइट कहते हैं। ये जो प्राइमरी स्पर्मेटोसाइट है इसका क्या है? डिप्लॉइड है, 44 प्लस एक्स वाई कंडीशन है। यही वो सेल है जिसके अंदर मियोसिस होगा। क्या होगा बच्चों इसमें? मियोसिस होगा, यानी कि यहां पे चलेगी मियोसिस वन। तो मियोसिस वन रिडक्शनल डिवीजन होती है, होती है या नहीं होती है? रिडक्शनल डिवीजन होती है, यानी कि यहाँ पे दो सेल्स बन रहे हैं एन और एन, जिन्हें हम कहेंगे सेकेंडरी स्पर्मेटोसाइट। क्या कहेंगे बच्चों इन्हें? सेकेंडरी स्पर्मेटोसाइट कहेंगे। अब होता क्या है, एक बनेगा 22 प्लस एक्स टाइप, दूसरा बनेगा 22 प्लस वाई टाइप, क्योंकि मेल जो ह्यूमन मेल है वो हेटेरोगैमेटिक होता है। यही ह्यूमन मेल डिसाइड करता है कि जो बचवा होगा वो बच्ची होगी या लल्ला होगा, ठीक है मेरे बच्चों। तो ये है। अब इन्हीं सेकेंडरी स्पर्मेटोसाइट में चलेगी मियोसिस टू। जब मियोसिस टू चलती है जो कि एक इक्वेशनल डिवीजन है, तो दो से बनेंगे चार सेल। कितने बनेंगे? दो से बनेंगे चार सेल। एक सेल, दो सेल, तीन सेल, चार सेल बन गए, चार सेल, जिसमें से 50% सेल होंगे 22 प्लस एक्स टाइप और बाकी 50% सेल होंगे 22 प्लस वाई टाइप। इन्हें हम कहते हैं स्पर्मेटिड्स। क्या कहते हैं बच्चों इनको? इनको हम कहते हैं स्पर्मेटिड्स। क्या ये लग रहे हैं स्पर्म की तरह? नहीं रे नहीं मेरे बच्चे, बिल्कुल भी स्पर्म की तरह नहीं दिख रहे हैं। तो यानी कि अब इन चारों सेल्स को हमें स्पर्म की तरह बनाना है। आ जाओ, इन्हें चारों सेल्स को स्पर्म की तरह बनाते हैं। आ जाओ। तो जब हम इन चारों स्पर्मेटिड्स को स्पर्म की तरह बनाते हैं तो उस प्रोसेस को क्या कहते हैं? यस मेरे बच्चों, उस प्रोसेस को हम कहते हैं स्पर्मियोजेनेसिस। क्या कहते हैं उस प्रोसेस को? स्पर्मियोजेनेसिस। ठीक है मेरे बच्चों, अब ये चार सेल कुछ इस तरीके से दिखेंगे। ये देखिए, यही हमें चाहिए थे। ये देखिए, तो अब यहाँ पे हम स्पर्मेटिड से क्या बना रहे हैं? स्पर्मेटोजोआ बना रहे हैं। क्या बना रहे हैं बच्चों? स्पर्मेटोजोआ बना रहे हैं। अब यही स्पर्मेटोजोआ बाहर निकल जाएँगे, मूव आउट, मूव आउट, बाहर निकल जाएँगे। और जब ये बाहर निकलते हैं सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल से, तो उस प्रोसेस को क्या कहते हैं? स्पर्मिएशन। क्या कहते हैं उस प्रोसेस को? स्पर्मिएशन। ठीक है मेरे बच्चों, पूरी हो गई रिवाइज? यस, हाँ तबीयत तो खराब है ही बच्चे, यस वो तो है ही, कोई नहीं, जब तक है जान, जब तक है जान, जब तक है जान। ये हो गया पूरा प्रोसेस। किसी को कोई भी डाउट इस पूरे प्रोसेस में? यही प्रोसेस है जो एनसीईआरटी ने स्पर्मेटोजेनेसिस में पढ़ा है। चलो आओ इसको अब रीड करके एक बार समझ लेते हैं। The primary sex organ, the testis in the male and the ovaries in the female, produce gametes, sperms and ova respectively. Now by the process called gametogenesis. तो गैमेटोजेनेसिस प्रोसेस क्या है? जब हम क्या बना रहे हैं? बना रहे हैं गैमीट्स। ठीक है, yes. In testis, the immature male germ cells, spermatogonia, produce sperms by spermatogenesis that begins at puberty. The spermatogonia present on the inside wall of the seminiferous tubule multiply by mitotic division. मैंने लिखवाया था ना पहले माइटोसिस होता है, राइट गाइस? तो स्पर्मेटोगोनिया में मल्टीप्लाई करने के लिए कौन सी डिवीजन हो रही है? Mitosis and increase in number. Each spermatogonium is diploid, contain 46 chromosome. Some of the spermatogonia called primary spermatocyte periodically undergo meiosis. A primary spermatocyte completes a first meiotic division, leading to formation of two equal haploid cells called secondary spermatocytes. तो secondary spermatocyte क्या है बच्चों? हमारे haploid cells है। क्या है ये दो हमारे haploid cells? ठीक है बच्चों, अब आगे चलो। Which have only 23 chromosome each. The secondary spermatocyte undergoes second meiotic division to produce four equal haploid cells called spermatids. यही spermatids किस में बदल रहे हैं? Spermatozoa through a process called spermiogenesis. ठीक है, After spermiogenesis, sperm head become embedded in the Sertoli cell and are finally released from the seminiferous tubule by the process called spermiation. समझ में आया बच्चों यहाँ तक? किसी को कोई भी दिक्कत? यस, आ जाओ अब नेक्स्ट पे चलते बच्चों। अब हम करेंगे हार्मोन रेगुलेशन इन मेल्स, ठीक है, आ जाओ करते हैं, आ जाओ। <clears throat> हार्मोन रेगुलेशन इन मेल्स, आ जाओ बच्चों, आ जाओ, आ जाओ, बहुत सिंपल है। तो सबसे पहले मास्टर ऑफ मास्टर ग्लैंड कौन सा है? Yes, master of master gland कौन सा है? जल्दी से बताइए बच्चों। मास्टर ऑफ मास्टर ग्लैंड वो है हमारा हाइपोथैलेमस। कौन सा मेरे बच्चों? वो हाइपोथैलेमस। हाइपोथैलेमस से एक हार्मोन आता है जो एंटीरियर पिट्यूटरी पे काम करता है, ठीक है। वो कौन सा हार्मोन है मेरे बच्चों? जीएनआरएच। कौन सा हार्मोन है? जीएनआरएच। ये जीएनआरएच किस पे काम करेगा? एंटीरियर पिट्यूटरी पे। किस पे काम करेगा? एंटीरियर पिट्यूटरी पे काम करेगा। जब ये एंटीरियर पिट्यूटरी पे काम करेगा मेरे बच्चों, तो एंटीरियर पिट्यूटरी भी बदले में दो गोनाडोट्रोपिन्स रिलीज करेगा। एक गोनाडोट्रोपिन का नाम है एलएच और दूसरे का नाम है एफएसएच। दूसरे का नाम क्या है बच्चों? एफएसएच। एल से कोई सेल याद आ रहा है जो हमने मेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम में पढ़ा था बच्चों? एल से कोई याद आ रहा है सेल जो हमने पढ़ा था मेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम में? यस, लेडिक सेल। तो एल से याद रखना है, एलएच किस पे काम करेगा? लेडिक सेल पे। जबकि एफएसएच, स से कोई नाम याद आ रहा है? स, स से सोनम बेवफा है, सर्टोली सेल। ये किस पे काम करेगा? सर्टोली सेल पे। अब यहाँ पे देखो क्या हो रहा है, ये जो लेडिक सेल है ये कौन सा हार्मोन प्रोड्यूस कर रहे थे? एंड्रोजन। ये कौन सा एंड्रोजन था? टेस्टोस्टेरोन, ठीक है। जो क्या काम करता है? स्पर्मेटोजेनेसिस कराता है। ये क्या कराता है बच्चों? स्पर्मेटोजेनेसिस। अगर ये हार्मोन होगा तभी स्पर्मेटोजेनेसिस होगा, वरना नहीं होगा, ठीक है बच्चों। वहीं सर्टोली सेल इस प्रोसेस को रेगुलेट करने के लिए एक हार्मोन सिक्रीट करता है जिसका नाम है इनहिबिन, ठीक है। ये जो हार्मोन है इनहिबिन, ये क्या करेगा? ये स्पर्मेटोजेनेसिस की प्रोसेस को कम कर देगा, इनहिबिट कर देगा, स्लो करेगा। कैसे स्लो करेगा ये? क्योंकि इनहिबिन जो है एफएसएच को भेजता है नेगेटिव फीडबैक, और जब टेस्टोस्टेरोन बहुत ज्यादा हो जाता है तो ये नेगेटिव फीडबैक भेजता है एंटीरियर पिट्यूटरी को, और ये नेगेटिव फीडबैक भेजता है हाइपोथैलेमस को। तो मेल्स में अगर देखा जाए तो स्पर्मेटोजेनेसिस कभी रुकता ही नहीं है मेरे बच्चों, बस कम ज्यादा कम ज्यादा, बस यही होता है, बट वो कभी रुकता नहीं है चैतन्य।
ठीक है, यस। तो हम मेल के सिस्टम में सिर्फ इसे रेगुलेट कर सकते हैं, कभी भी बंद या शुरू नहीं कर सकते। एक बार शुरू हो गया तो हो गया, ठीक है। यस मेरे बच्चों, I know मेरे बच्चों, कुछ बच्चों को नींद आ रही होगी, ट्रू है ये बात, ठीक है। रात में पढ़ना कोई आसान नहीं और रात में पढ़ाना तो बिल्कुल आसान नहीं है। तो यार बस अब कितने दिन रह गए तुम्हारे सपनों की इस दौड़ में जो तुम लड़ रहे हो एक साल से, बताओ कितने ही दिन रह गए, बताओ। थोड़े से तो दिन रह गए मेरे बच्चों। मैं भी यही सोच के डेली आ जाती हूँ कि यार अब कितने ही दिन बचे हैं बच्चों के एग्जाम में, एक बार करा देते हैं, ये भी खुशी से जाएंगे कि हाँ हम पढ़ के जा रहे हैं। और नहीं और क्या बच्चों, अब बस कुछ ही दिनों का ये लास्ट का तांडव बचा है, उसके बाद देखना तुम्हें सारे एक एक सेशन याद आएगा कि मैम, अच्छा मैम ने एनसीईआरटी में ये पढ़ाया था, ये याद होना है बस, ठीक है। चलो अब हम चलेंगे ऊजेनेसिस पे, फॉलिकुलोजेनेसिस पे, ठीक है। यस आ जाओ मेरे बच्चों। तो अब हम फीमेल सिस्टम पे जा रहे हैं। यहां पे मैं लिखूंगी ऊजेनेसिस और यहां हम लिखेंगे फॉलिकुलोजेनेसिस, ठीक है बच्चों। तो सबसे पहले आ जाओ, ऊजेनेसिस क्या होता है। झुनझुना तो कभी गया ही नहीं था, लाया तो उनको जाता है जो कभी गए होते हैं, ठीक है। यस हाँ करा दूंगी बेटा प्लांट फिजियो सब तो अब सिलेबस कंप्लीशन की तरफ ही तो जा रहा है, और नहीं तो। अब देखो ऊजेनेसिस क्या है, फॉर्मेशन ऑफ ओवा। क्या होता है ऊजेनेसिस बच्चों? फॉर्मेशन ऑफ ओवा, जब ओवा बना रहे हैं, ठीक है बच्चों। और इसी ओवा के बाद मैं ना हमेशा एक कहती हूँ, एक बड़ी अच्छी मूवी है, चलो मैं तुम्हें एक्टिंग करके दिखाती हूँ, तुम गेस करना। ओ ये कौन है जिसने मुझे पलट के नहीं देखा? यस बच्चों, यस। कौन सी मूवी थी? पू। तो पू क्या है? हमारी ओवा है, उसके साथ की जो छैन छबीली होती हैं वो हमारे फॉलिकुलर सेल्स होते हैं, ठीक है बच्चों। तो फॉलिकल क्या है? फॉलिकल होता है ये हमारा ओवा, ओवा के आसपास जो भी सेल्स होते हैं इस पूरे स्ट्रक्चर को फॉलिकल कहते हैं। तो फॉलिकल अकेला नहीं है, ओवा अकेला होता है, बस इतना ही डिफरेंस होता है और कोई डिफरेंस नहीं होता है, ठीक है मेरे बच्चों। हाँ बहुत मूवी देख रहे हो नालायक हो, यस। चलो आ जाओ। तो <coughs> ऊजेनेसिस, देखो लड़कियां जो है ना बेटा अपनी लाइफ में बहुत प्लानिंग करके चलती हैं, बात तो आप मानते होंगे इसको। लड़कियां बहुत प्लानिंग करके चलती हैं अपनी लाइफ में। अब ये प्लानिंग कैसे हो रही है, चलो आ जाओ ये बताते हैं। हाँ यस, एक सेकेंड, रिप्रोडक्शन करना है तो इसलिए पैदा होने से पहले ही प्रोसेस स्टार्ट हो जाती है। सो, यहाँ पे जो प्रोसेस है रिप्रोडक्शन की, यानी कि ऊजेनेसिस की, वो कहाँ कब से शुरू हो जाती है? बिफोर बर्थ। तो यानी कि हम यहाँ पे बात कर रहे हैं फीटल ओवरी की। किसकी बात कर रहे हैं? Fetal ovary. किसकी बात कर रहे हैं? फीटल ओवरी, फीटस की ओवरी की। फीटस क्या है? फीमेल फीटस है। ठीक है बच्चों, अभी जो फीमेल फीटस है इसके अंदर है ऊगोनिया। क्या है बच्चों इसके अंदर? ऊगोनिया। ये जो ऊगोनिया है इसका नंबर इंक्रीज करना है, और जब भी मुझे नंबर इंक्रीज करना होता है तो कौन सी प्रोसेस लगाते हैं हम? माइटोसिस। कौन सी प्रोसेस लगाते हैं बच्चों? माइटोसिस। हो गई माइटोसिस। तो यानी कि मेरे पास बहुत सारे ऊगोनियास बन चुके हैं। ये क्या मेरे ऊगोनिया। बट एक बात बताओ, इनके लिए न्यूट्रिशन लिमिटेड है या अनलिमिटेड है? तो आपको नहीं मैम, सब कुछ लिमिटेड है। क्यों लिमिटेड है? क्योंकि मैम ये खुद किसी की बॉडी के अंदर है। ठीक है बच्चों, तो यानी कि सबके सब ग्रो नहीं कर सकते, तो कुछ ऊगोनिया इसमें से ग्रो करते हैं साइज में। जब ये ग्रो करते हैं तो दे बिकम प्राइमरी oocyte. कौन से सेल बन जाते हैं बच्चों ये? प्राइमरी oocyte. ठीक है बच्चों, अब प्राइमरी oocyte अपना मियोसिस वन शुरू करता है। चलो भाई, लेके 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 प्रभु का नाम, मियोसिस वन स्टार्ट, स्टार्ट हो गई। बट होता क्या है ना बच्चों, ये जितनी प्लानिंग करती है ना दीदी, वो कई बार फेल हो जाती है। ठीक है, यस, अब यहाँ पे वही हो रहा है। अरे हाँ भाई अहमद, खुल गई तेरी धोती, अब निकल यहाँ से। हो गया बेटा, बस हो गया, इतना भी पागल नहीं होते। यस चल जा, तेरे इस घटिया जोक पे एक बच्चा नहीं हंसा, तेरे को एक अटेंशन नहीं मिली, प्लीज निकल मेरे अब चैट बॉक्स से। अब देखो मियोसिस वन स्टार्ट हुई, बट प्रोसेस क्या है, अरेस्ट हो जाएगी। ठीक है, यस, ये देखिए this meiosis one जो स्टार्ट हुई वो अरेस्ट हो गया। Meiosis one arrested at prophase diplotene, arrest हो गया। जब ये अरेस्ट होता है उसी टाइम पे बिटिया का बर्थ होता है। ये हो गया बर्थ। बर्थ के बाद आया चाइल्डहुड। चाइल्डहुड में कोई चेंजेस नहीं आएँगे, क्यों? ये एक बहुत अच्छा पीवाईक्यू बनता है। क्यों चाइल्डहुड में बिटिया के अंदर किसी भी तरह के चेंजेस नहीं आएँगे? यस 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 मेरे बच्चों, यस बताओ। क्योंकि हॉर्मोन्स आर एब्सेंट। क्या एब्सेंट है यहाँ पे? हॉर्मोन्स एब्सेंट है, तो इसलिए कोई चेंजेस नहीं आए। अब आती है प्यूबर्टी की बारी। यहां आई प्यूबर्टी। प्यूबर्टी में क्या हो रहा है मेरे बच्चों? मियोसिस वन कंप्लीटेड। यहां क्या कंप्लीट हो रही है? मियोसिस वन कंप्लीटेड। और जब मियोसिस वन कंप्लीट होती है तो हेप्लॉइड सेल बनेंगे या डिप्लॉइड सेल? अब ये भी बता दो। यस, हाँ, हेप्लॉइड सेल बनेंगे या डिप्लॉइड सेल बनेंगे? तो यहां पे दो हेप्लॉइड सेल बनेंगे, एक छोटा और एक बड़ा। जो छोटा सेल है, अनइक्वल डिवीजन है, जो छोटा सेल है उसे हम बोलेंगे फर्स्ट पोलर बॉडी। क्या बोलेंगे इसे? First polar body. वहीं पे जो बड़ा सेल है जो कि इवेंचुअली ओवा बनाने वाला है आगे जाके, इसको हम क्या बोलेंगे बच्चों? सेकेंडरी oocyte. क्या बोलेंगे? सेकेंडरी oocyte. ठीक है, अब सेकेंडरी oocyte कहती है पापा मुझे जीने दो, पापा मुझे जीना है, पापा। ठीक है, तो अब पापा कहते हैं जा सिमरन तू जी ही ले। तो यहां पे शुरू हो जाती है mitosis two, meiosis two, sorry meiosis two starts. ठीक है, स्टार्ट हो गई मेरे बच्चों, मियोसिस टू स्टार्ट हो गई। अब देखो जब मियोसिस टू स्टार्ट होती है तो कुछ ही देर बाद सेकेंडरी oocyte अरेस्ट हो जाता है फिर से। अब ये अरेस्टेड है फिर से एट मेटाफेज टू पे। किस पे अरेस्ट है? मेटाफेज टू पे, क्योंकि भाई सैया जी नहीं आए। अभी ये ट्रेन के प्लेटफॉर्म पे वेट कर रही है। अब दो ही चीजें हो सकती है मेरे बच्चों, दो ही चीजें हो सकती है, या तो वो आ जाए और इनको ले जाए अपने साथ, या ये वहीं बैठे बैठे राहुल नहीं आया, नालायक फिर नहीं आया। ठीक है, तो दो केस हो सकते हैं, या तो स्पर्म आ सकता है इसे फर्टिलाइज करने के लिए, या स्पर्म नहीं आ सकता इसे फर्टिलाइज करने के लिए। यही दो हो सकते हैं। अगर स्पर्म आ गए इसे फर्टिलाइज करने के लिए तो यहां पे क्या होगा, आपका मियोसिस टू कंप्लीट हो जाएगा। क्या हो जाएगा बच्चों? Meiosis two complete. तो जब मियोसिस टू कंप्लीट होगा तो एक सेल से कितने बनेंगे? दो सेल बनेंगे। कितने सेल बनेंगे? दो। एक बनेगी आपकी सेकंड पोलर बॉडी, एक बनेगी आपकी सेकंड पोलर बॉडी, और दूसरा आपका बनेगा ऊटेड। क्या बनेगा आपका? ऊटेड। जब इन दोनों के न्यूक्लियस भी फ्यूज हो जाएंगे तब जाके आपका बनेगा जाइगोट, जिसे हम कहेंगे सिनगैमी। और मान लो राहुल नहीं आया तो क्या होगा? दीदी बस टूटा हुआ साज हूं मैं, फिर भी क्यों नाराज हूं मैं। ठीक है, बस out, ova out with menstrual bleeding या डीजनरेट, खत्म। पहले बताओ ऊजेनेसिस समझ में आया नहीं आया? तो मैं समझ आई, खैर ये तो रिवीजन चल रही है, तो रिवीजन पॉइंट से एक एक चीज रिलेट कर पा रहे हो या नहीं? यस, ये बताओ। <clears throat> ये जरूरी है कि जो भी हम रिवीजन करें, जो भी आपने पहले पढ़ा है किसी भी टीचर से, वो आप रिलेट कर सके। हम्म, इसका थ्री डी नहीं है बेटा, वरना मैं थ्री डी दिखा देती, ठीक है, यस, ठीक है। अब आते हैं नेक्स्ट। नेक्स्ट है हमारा फॉलिकुलोजेनेसिस। जैसे कि एनसीईआरटी ने दो टॉपिक एक साथ रिलेट करके बहुत ही गंदी इंग्लिश में लिखा हुआ है, इसलिए मैं कहती हूँ कि science teachers of NCERT please किसी अच्छे अंग्रेजी टीचर को साथ में बिठा के बुक लिख दिया करो, क्योंकि तुम हाँ बस की वो नहीं हो रहा है, ठीक है, यस। तो आइए बच्चों फॉलिकल बनाते हैं। तो सबसे पहले क्या है, सखी के आसपास वन लेयर ऑफ फॉलिकल्स है, ठीक है। अब देखो इधर, तो सबसे पहले हमारा प्राइमरी फॉलिकल। प्राइमरी फॉलिकल क्या है, यहां पे हमारा है प्राइमरी oocyte और इसके आसपास है one layer of granulosa cell. कौन से सेल्स है बच्चों ये? Granulosa cell, one layer of granulosa cells. देखो बेटा, जब बिटिया पैदा होती है बर्थ उस टाइम पे मिलियंस में होते हैं, बट जब तक प्यूबर्टी तक पहुंचती है तब तक ये साठ से अस्सी हजार तक रह जाते हैं। तो सारे गए कहां, बाकी सारे हो गए डीजनरेट, बाकी सब क्या हो गए डीजनरेट। तो बर्थ के टाइम पे इनका नंबर क्या था, मिलियंस में था, ठीक है। फिर प्यूबर्टी के टाइम पे क्या था बच्चों, प्यूबर्टी के टाइम पे इनका नंबर था सिक्सटी से एटी थाउजेंड पर ओवरी। तो इतने सारे गए का, डीजनरेट हो गए, और डीजनरेशन की प्रोसेस को फॉलिकुलर अट्रेशिया कहते हैं। क्या कहते हैं उस प्रोसेस को? फॉलिकुलर अट्रेशिया कहते हैं, ठीक है, यस। एक सेकेंड, चलो आ जाओ, ठीक है बच्चों, ये हो गया हमारा प्राइमरी फॉलिकल जिसके बारे में एनसीईआरटी ने लाइन लिखी है। अब आते हैं दूसरे पे, ठीक है, आ जाओ। अब दूसरा क्या हमारा सेकेंडरी फॉलिकल। अब सेकेंडरी फॉलिकल क्या है मेरे बच्चों? सेकेंडरी फॉलिकल में सेकेंडरी नाम से पता लग रहा है दो लेयर्स आएंगी। एक ये हमारा सेकेंड प्राइमरी oocyte, इसके आसपास है हमारी ग्रैनुलोसा, और एक और नई लेयर आती है जिसका नाम है थीका। तो यहाँ पे थीका लेयर आ चुकी है, यहाँ पे ग्रैनुलोसा आ चुकी है। तो सेकेंडरी से याद रखना है कितनी लेयर्स, दो लेयर्स। सेकेंडरी से क्या याद रखेंगे बच्चा पार्टी, दो लेयर्स, ठीक है, यस। चलो अब आते हैं नेक्स्ट पे, टर्शरी फॉलिकल। बड़ा इंपॉर्टेंट है tertiary follicle. Maximum points tertiary follicle के ही एनसीईआरटी में दिए हुए हैं, तो इसको ध्यान से बनाएंगे पहले तो इसका डायग्राम। ये सेकेंडरी oocyte, ये हो गई जोना पेलूसिडा, ये हो गई कोरोना रेडिएटा। एक बार ढंग से डायग्राम्स का बनाना पड़ेगा बच्चों। क्यूमुलस ऊफोरस, फॉलिकुलर ट्रेशिया, ये हो गई ग्रैनुलोसा, ये हो गई थीका इंटरना, थीका एक्सटर्ना, और ये हो गया हमारा क्रीसेंट शेप्ड एंट्रम। ये रहा डायग्राम, बिल्कुल सस्ता वाला डायग्राम बनाई है मैम, ठीक है। यस, ओए इधर दस के ट्रांसफर कर। ओके सलवीन, तेरे मम्मी को बताओ नालायक। आ जाओ भाई, सबसे बाहर वाली लेयर का नाम बताओ, थीका एक्सटर्ना। क्या नाम है? Theca externa. इससे अंदर वाली लेयर का नाम बता, चल बाबू, चल चल जल्दी बता। Theca interna, theca interna. फिर ये सेल वाली लेयर का नाम क्या बच्चा पार्टी? इसका नाम है ग्रैनुलोसा। फिर इसके अंदर एक क्रीसेंट शेप्ड कैविटी पहली बार दिख रही है मेरे बच्चों, इसका नाम क्या है? Antrum. Fluid filled cavity called antrum. ये neet का क्वेश्चन है, फ्लूइड फिल्ड कैविटी जिसको हम कहते हैं एंट्रम, ठीक है। फिर अब इसके अं-, और अंदर चलते हैं। ये हमारी कोरोना रेडिएटा, क्या है हमारी कोरोना रेडिएटा। ये हमारी जोना पेलूसिडा, क्या है ये हमारी जोना पेलूसिडा, ठीक है। ये हमारा सेकेंडरी oocyte, और ये जो ब्रिज है इसको हम कहते हैं क्यूमुलस ऊफोरस। टर्शरी फॉलिकल की एक और खासियत है कि इसी में मियोसिस वन कंप्लीट होता है। क्या कंप्लीट होता है टर्शरी फॉलिकल में बच्चों? मियोसिस वन कंप्लीटेड। इसी में क्या कंप्लीट हो रहा है? मियोसिस वन कंप्लीट होता है। समझ में आ गया बच्चों? यस। हम्म भाई दो हजार की अरदास किसने लगा दी? अक्षु, इसको तो अभी रुक यार, नहीं एक बच्चा है उसको ब्लॉक करना है उस। हम्म, चलो हम्म यस ओके ओके आ जाओ बच्चों, अब आगे चलते हैं। यही जो हमारा टर्शरी फॉलिकल है ये बनाएगा ग्राफियन फॉलिकल। क्या बनाएगा बच्चों? यही बनाएगा आगे जाके ग्राफियन फॉलिकल।
ठीक है। ग्राफियन फॉलिकल वो फॉलिकल है जो रेडी है फॉर ओव्यूलेशन। किसके लिए रेडी है ये? ओव्यूलेशन के लिए। तो जब ओव्यूलेशन होता है तो पीछे क्या रह जाता है? ग्रैनुलोसा और थीकल सेल्स। ओवरी के अंदर क्या रह जाता है? ग्रैनुलोसा और थीकल सेल्स रह जाते हैं। क्या रह जाते हैं? ग्रैनुलोसा और थीकल सेल्स पीछे ओवरी में रह जाते हैं। ठीक है मेरे बच्चों, वहीं पे जो एब्डोमिनल कैविटी में फट के बाहर जाते हैं, ओवुलेट होते हैं, वो क्या हमारा सेकेंडरी oocyte बाहर जाता है ओवुलेशन के लिए। ठीक है बच्चों, तो ये है हमारा पूरा oogenesis का प्रोसेस। क्या यहां तक सबको समझ में आ गया? Everyone in the chat section, yes मेरे बच्चों, यस। चलिए अब एक छोटा मोटा टॉपिक है that is structure of sperm, वो भी कर लेते हैं। फिर बहुत ही एक शानदार 3D है जो मैं आपको दिखाऊंगी मेंस्ट्रुअल साइकिल का, बहुत आपको अच्छा लगेगा। ठीक है, यस। देखो बेटा, सिंपल से एक बात बताती हूँ, जब आप ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पे बदतमीजी करते हो किसी के साथ भी, ये बिल्कुल निंदनीय काम होता है। आप सोचो एक टीचर को कितने गट्स चाहिए होते हैं। अब तो खैर I am experience teacher, मेरे को तो 10 साल हो गए पढ़ाते हुए यार, यूट्यूब पे मुझे कम से कम 5 से 6 साल हो चुके हैं। बट आप सोचो जब नए टीचर्स आके पढ़ाते हैं तो उनका क्या हाल होता होगा, बहुत यार सहम जाते हैं। मैं आज अपना पहला एक्सपीरियंस बताती हूँ। कोटा में मैं गई थी पढ़ाने के लिए, हिंदी मीडियम में मुझे वहां पे पहला लेक्चर human reproduction का लेना था। मतलब उस टाइम में मुझे 4 साल ऑलरेडी बहुत बड़े इंस्टीट्यूट में पढ़ाते हुए हो चुके थे ऑफलाइन में, और मेरे सामने सिर्फ 2 लड़कियां और 180 लड़के बैठे थे। मेरे पैर कांप रहे थे उस दिन कि यार कुछ एक तो हिंदी मीडियम, मतलब मेरी पकड़ नहीं थी उस टाइम हिंदी में कि कोई गलती हो गई तो क्या होगा, किसी बच्चे ने कोई सवाल पूछ लिया तो कैसे पढ़ाऊंगी। मैं अपना पर्सनल एक्सपीरियंस तुम्हें बता रही हूँ। बहुत ज्यादा गट्स होता है। और अगर आपने कोटा में देखा हो तो वहां पे प्लेटफॉर्म क्लासेस होते हैं, मतलब बड़ा बड़ा एक स्टेज होता है, उसके ऊपर टीचर चढ़ के पढ़ाता है और बहुत बड़ी बड़ी क्लासेस होती हैं। मेरे को नहीं पता आप लोगों ने कभी देखा है या नहीं देखा है, बहुत बड़ी बड़ी क्लासेस होती हैं। तो मैं आपको जेन्युइनली बता रही हूँ कि ठीक है, मेरे को तो कोई फर्क नहीं पड़ेगा क्योंकि I have gone through lot of things. अभी बिल्कुल चिकना घड़ा हो गए हम लोग, ठीक है, हम तो डांट वाट भी देते हैं, but when I when I recruit very young teachers, मतलब अभी आ, हम काफी रिक्रूटमेंट कर रहे हैं अच्छे टीचर्स की जो और आपको अच्छा पढ़ा सके। जब मैं सोचती हूँ कि ये जाके पढ़ाएंगे and you see things like this, तो उनका मोराल बिल्कुल टूट जाता है। सच बता रही हूँ बच्चों, बहुत हिम्मत चाहिए आके आके पढ़ाने के लिए। यस, कोई कुछ भी बोल रहा है, आपकी हर एक चीज पे बोल रहा है कि मैम ये देखो, मैम ये देखो, मतलब मैं आपको, मैं बोल भी नहीं पा रही वो शब्द वो जो लिख देते हैं, कई बार बहुत ऑकवर्ड सा हो जाता है। तो इसलिए मैं आपसे कह रही हूँ बच्चों कि बी स्ट्रॉन्ग एंड अगर आप कोई भी क्लास में ऐसी हरकत करते हैं तो एक ही सोल्यूशन है, you will be permanently blocked from this channel. Yes, ठीक है बच्चों, चलो आ जाओ। अब आते हैं नेक्स्ट पे, that is the structure of sperm. ये बहुत इंपॉर्टेंट है। तो जैसे कि अगर आप स्ट्रक्चर ऑफ स्पर्म में देखो तो ये हेड पार्ट है, ये इसका मिडल पीस है, ये इसका टेल पार्ट है और ये इसकी नेक है। नेक के अंदर दो सेंट्रियोल्स होते हैं। क्या होता है बच्चों नेक के अंदर? नेक के अंदर क्या होता है? सेंट्रियोल्स। अगर आपने सेल चैप्टर मेरा देखा हो तो सेंट्रियोल्स का अरेंजमेंट क्या होता है? नाइन प्लस जीरो अरेंजमेंट। क्या अरेंजमेंट होता है इसका? नाइन प्लस जीरो अरेंजमेंट, ठीक है, सेंट्रियोल्स का। यहाँ दो तरह के सेंट्रियोल्स होते हैं, एक होता है प्रॉक्सिमल सेंट्रियोल जो फर्टिलाइजेशन के बाद काम आता है, एक होता है डिस्टल सेंट्रियोल जो टेल बनाने के काम आता है। इसके हेड पीस में सबसे ऊपर है एक्रोसोम। ये जो एक्रोसोम है कोई नया स्ट्रक्चर नहीं है, बल्कि it is a modified Golgi apparatus only. क्या होता है एक्रोसोम? ये एक तरह का मॉडिफाइड गोल्जी अपैरेटस ही है जिसके अंदर एंजाइम्स है जो किसमें काम आएंगे बच्चों? फर्टिलाइजेशन में, ठीक है। फिर आते हैं न्यूक्लियस कंटेनिंग क्रोमोसोमल मटेरियल जो कि हेप्लॉइड होगा। फिर उसके बाद मिडल पीस में माइटोकॉन्ड्रिया है जिसका अरेंजमेंट आप देखेंगे तो थोड़ा स्पाइरल है। इस अरेंजमेंट के लिए एक शब्द है जिसका नाम है नेबकन। क्या नाम है उसका? नेबकन। और ये क्या है? एनर्जी सोर्स फॉर स्विमिंग है। क्या है? एनर्जी सोर्स फॉर स्विमिंग, ठीक है मेरे बच्चों। अब आ जाओ इसको पढ़ लेते हैं। Let us examine the structure of a sperm. It is microscopic structure composed of head, neck, middle piece, tail. A plasma membrane envelopes the whole body of sperm. The sperm head contains an elongated haploid nucleus, anterior portion of which is covered by a cap-like structure called acrosome, which has enzyme that help in the fertilization of ovum. The middle piece possesses numerous mitochondria, which produce energy for movement of tail. The human male ejaculates, very, very important cheese. Humans, yes. कितने स्पर्म इजैकुलेट करते हैं पर इजैकुलेशन? तो वो कितने बच्चों? 200 से 300 million sperms during a coitus of which for normal fertility. इसमें से 60% sperms should have normal shape and size and 40% of them must show vigorous motility. इसका एक क्वेश्चन है, जितने भी मेरे पुराने बच्चे वो जानते हो कि वो क्वेश्चन क्या है जो मैम कराने वाली है। <laughs> हम्म, वो सब बच्चों को पता होगा। एक क्वेश्चन है जो मैम इस लाइन को समझाने के लिए हर सेशन में कराती है यार, हर सेशन में घसीटड़ क्वेश्चन है, बच्चों को तो आंसर भी याद होंगे। मान लीजिए कि मेरे पास 1000 स्पर्म्स हैं, इसमें से नॉर्मल शेप एंड साइज वाले कितने होने चाहिए?
240 आंसर है। Thank you बेटा Shreya Thakur for predicting my future in the class. तो इसमें से नॉर्मल शेप एंड साइज वाले 60% है, यानी कि 600। अब 40% विगरस मोटिलिटी इनमें से चूज करना है, तो 600 का 40% निकालेंगे हम, तो आंसर आएगा 240, जो कि श्रेया ठाकुर ने पहले ही बता दिया। तो यहाँ पे एनसीईआरटी ने फिर इंग्लिश में गड़बड़ कर दी कि 60 में से आउट ऑफ 40% होना चाहिए, विच शोज विगरस मोटिलिटी। ठीक है, चलो ये हो गया ऊगोनिया, ये सब हमने कर लिया। सेकेंडरी oocyte ये सब भी हमने कर लिया है, ये वाला पूरा पैराग्राफ भी हमने कर लिया। अब आएंगे हम मेंस्ट्रुअल साइकिल पे। आ जाओ मेरे बच्चों, अब हम मेंस्ट्रुअल साइकिल की तरफ बढ़ते हुए, इसका बहुत शानदार 3D है, आप बहुत एंजॉय करेंगे इसका 3D। आए बस अभी हो रहा है, काफी शानदार 3D है इसका। इसको एक बार अच्छे से 3D से समझ लो, हार्मोन्स से लेके सब कुछ है, ठीक है। Yes ma'am, what is capacitance? Capacitance and decapacitation दो प्रोसेस है। डीकैपेसिटेशन एपिडिडाइमिस में होता है, कैपेसिटेशन होता है फीमेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम के सर्विक्स में, ठीक है। इसमें क्या होता है, रिमूवल ऑफ कोलेस्ट्रॉल हो जाता है, स्पर्म को हल्का बनाया जाता है, विगरस मोटिलिटी आती है उसमें, ठीक है। यस, आप देखो बच्चों मेंस्ट्रुअल साइकिल ध्यान से देखेंगे अब सब, everyone in the class, let's start. जो हमारा मेंस्ट्रुअल साइकिल है उसके अंदर हम करेंगे menstrual phase, follicular phase, ovulatory phase, luteal phase, ठीक है। और ये हमारे पैटर्न्स ऑफ मेंस्ट्रुअल साइकिल, ये देख रहे हो, द रेड इंडिकेट्स ब्लीडिंग, ध्यान से देखना, yes, the red indicates bleeding, the green indicates formation of endometrium, the yellow indicates secretory endometrium. वापस से मैम के साथ तीन सब बच्चे बोलेंगे जिससे कि मैम के साथ आप लोग रिलेट कर सके हर एक कलर को। What does the red means? Bleeding. What does the green means? Formation of endometrium. What does the yellow means? Secretion of endometrium. जो भी मटेरियल एंडोमेट्रियम में वो सिक्रीट हो रहा है, ठीक है। तीन फेजेस है यहाँ पे, ठीक है। यस, हम्म, आ जाओ। अब देखो इधर, तो सबसे पहले बेटा देखो ध्यान से देखो, I want you to see this and this. Menstrual cycle दो जगह होती है, एक ओवरी में और एक यूट्रस में। सब बच्चे मैम के साथ बोलेंगे कि जो मेंस्ट्रुअल साइकिल है वो शरीर, महिला के शरीर में दो अंगों में चल रही है। एक है हमारी ओवरी और दूसरा है हमारा यूट्रस, ठीक है मेरे बच्चों। यूट्रस में मेंस्ट्रुअल फेज में, नाम से पता लग रहा है मेंस्ट्रुएशन फेज यानी कि ब्लीडिंग फेज, इस टाइम पे यूट्रस से देखेंगे ब्लड, देख रहे हैं ब्लड बाहर निकल रहा है, ये देखिए ब्लड निकल रहा है, देखिए कैसे निकल रहा है, देखिए जब यूट्रस में ब्लड बाहर आ रहा है लिक्विड स्टेट में, ठीक है, उसी टाइम पे ओवरी को वापस देखिए बच्चों, देखिए ओवरी में देखिए फॉलिकुलोजेनेसिस हो रही है, प्राइमरी से सेकेंडरी फॉलिकल बन रहा है, ये देखिए प्राइमरी से सेकेंडरी फॉलिकल बन गया। तो पहली चीज जो मैं हर बच्चे से क्लास में पूछना चाहूंगी कि जो हमारी मेंस्ट्रुअल साइकिल है जब बिगिन होती है महिला के शरीर में, जिसे मेनार्क कहते हैं, उसका पहला फेज है मेंस्ट्रुअल फेज। मेंस्ट्रुअल फेज में यूट्रस में क्या हो रहा है बच्चों, पहले एक से पांच दिन यूट्रस में क्या हो रहा है, ब्लड बाहर निकल रहा है। क्या बाहर निकल रहा है बच्चों, ब्लड बाहर निकल रहा है। वहीं पहले से पांच दिन ओवरी में क्या हो रहा है, प्राइमरी से सेकेंडरी फॉलिकल बन रहा है। क्या समझ में आया नहीं आया, जल्दी बताएंगे सब चैट बॉक्स में। Come on guys, come on. ये देखो वापस देखो, एक से पांच दिन ब्लड, यहां पे सेकेंडरी फॉलिकल, तीनों को एक साथ देखो। This is what is happening during the menstrual phase. एक से पांच दिन bleeding in liquid state and primary से secondary follicle. I hope the first phase is clear to everyone in the class. तभी मैं आगे जाऊंगी, वरना मैं आगे नहीं जाऊंगी। यस, ठीक है। नेक्स्ट फॉलिकुलर फेज। अब यहां पे देखिए फॉलिकुलर फेज, फॉलिकुलर नाम से क्या लग रहा है कि कुछ फॉलिकल बनेगा, है ना बच्चों, है ना। फॉलिकुलर फेज नाम से पता लग रहा है कुछ फॉलिकल बनेगा। फॉलिकल बनाने के लिए कुछ फॉलिकल से रिलेटेड हार्मोन है बच्चों, एफएसएच, फॉलिकुलर स्टिमुलेटिंग हार्मोन। अब यहाँ पे देखिए कैसे, अब क्या हो रहा है, ध्यान से देखिए। ये एंटीरियर पिट्यूटरी है फीमेल का, ये देखो बहुत शानदार थ्री डी है भाई, तुम्हें मजा आ जाएगा मेंस्ट्रुअल साइकिल में। ये देखिए, ये देखिए, ये जीएनआरएच है जो हाइपोथैलेमस से आ रहा है, जीएनआरएच। ये एंटीरियर पिट्यूटरी पे जाएगा जीएनआरएच, जिसके कारण यहां से देखिए एफएसएच, ये एफएसएच है फॉलिकुलर स्टिमुलेटिंग हार्मोन। ये देखिए ब्लड वेसल्स में जा रहा है फॉलिकुलर स्टिमुलेटिंग हार्मोन, ये देख रहे हो। अब ये फॉलिकुलर स्टिमुलेटिंग हार्मोन कहां जाएगा, ओवरी के पास जाएगा। ये देखिए ये बन गया ना फॉलिकल, ये देखिए ग्राफिन फॉलिकल बन गया, ठीक है। अब जब तक एफएसएच ग्राफिन फॉलिकल बनाएगा, ग्राफिन फॉलिकल क्या रिलीज करेगा, एस्ट्रोजन। उसी टाइम पे क्या सिक्रीट कर रहा है, एस्ट्रोजन। और ये एस्ट्रोजन एंडोमेट्रियम को वापस बना दिया। ये देखिए ये वापस बन गई, ध्यान से देखो बेटा, ये वापस बन गई। तीनों फीचर्स अब वापस देखेंगे बच्चे। पहले जीएनआरएच, ये देखिए यहां पे आया जीएनआरएच, जीएनआरएच से ये गया पिट्यूटरी के पास, यहां से देखिए एफएसएच आ रहा है, ये जीएनआरएच गया सेल के पास, सेल ने इसके रिस्पॉन्स में बनाया एफएसएच। कितना शानदार थ्री डी एक एक स्टेप दिखा रखा है आपको।
अब ये एफएसएच देखिए ओवरी के पास गया, ये देखिए ये बन गया फॉलिकल। ये फॉलिकल्स का एक और काम है, क्या सिक्रीट करना, एस्ट्रोजन। वही एस्ट्रोजन यहाँ पे क्या बना रही है, एंडोमेट्रियम, जो ग्रीन तरह से हमने दिखाई है। सो ग्रीन वाला जो टाइमिंग है उसके अंदर एक तो फॉलिकल बन गया बड़ा ग्राफियन फॉलिकल, और दूसरा क्या तैयार हो गई, एंडोमेट्रियम तैयार हो गई। ये भी क्लियर है, यस और no everyone in the chat section, everyone yes मेरे बच्चों, यस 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 एवरीवन, ठीक है। अब नेक्स्ट, अब ये 13 एंड 14 क्या होने वाला है, 13 एंड 14, can anybody guess? चलिए अब आ रहे हैं ओवुलेटरी फेज, यानी कि ओवुलेशन का टाइम 13 से 14 दिन। ये देखिए यहाँ पे रप्चर हो गया, वापस से देखिए ओवुलेटरी फेज, ये देखिए, देखिए रप्चरिंग, यहां देखना है आपने, ये देखो रप्चरिंग हो गया और सेकेंडरी oocyte बाहर निकल गया। वापस से देखो ओवुलेटरी फेज, रप्चरिंग हो रही है, ओवा बाहर निकल गया। अभी अपने मजनू का वेट कहां करेगा, एम्पुला में करेगा वेट, कहां करेगा मजनू का वेट, एम्पुला में। ये देखिए ये बिल्कुल भी सेफ पीरियड नहीं है गधे, इस टाइम पे क्वाइटस कर दे तो पक्का लल्ला होगा तेरे पास 9 महीने बाद, ठीक है। आप देखो ल्यूटियल फेज, ये देखिए कॉर्पस ल्यूटियम बनता हुआ, ये देखिए कॉर्पस ल्यूटियम बन रहा है ओवरी के अंदर, corpus luteum temporary endocrine gland. और यहां पे देखिए एंडोमेट्रियम और मोटी हो गई है टू सपोर्ट इम्प्लांटेशन। कैसा लगा बच्चों, पहले तो ये बताइए एवरीवन, कैसा लगा बच्चों? पूरे के पूरे फेजेस क्लियर है, क्या क्या हो रहा है, तीन चीजें कैसे आपस में लिंक है हर दिन के हिसाब से, क्या आपको समझ में आया नहीं आया बच्चों? ठीक है, अब दूसरी चीज दिखाती हूं मैं आपको, the effect of hormone on menstrual cycle. ये तुम बहुत इंजॉय करते अगर तुम्हारे पास ये फीचर होता। अब देखो जैसे जैसे मैं यहाँ पे दिन बढ़ा रही हूँ, एस्ट्रोजन, प्रोजेस्टेरोन, एलएच, एफएसएच देखते जाना कैसे कैसे चेंज होते जाएंगे, ठीक है। ये देखो, देख रहे हो, ये देखो, ये देखो हार्मोन्स के लेवल देखो, डे 14 पे देखो एस्ट्रोजन का लेवल देखो और प्रोजेस्टेरोन का देखो, एलएच का देखो, एफएसएच का देखो, क्योंकि ओव्यूलेशन के लिए क्या चाहिए होता है, एलएच चाहिए होता है। ये देखो, आप देखो डे 18 पे, ये देखो बिल्कुल एनसीईआरटी का डायग्राम बन गया। देखो आगे समझ में, बिल्कुल एनसीईआरटी बना दी। ये देखो यहाँ पे एंडोमेट्रियम बनती हुई, यहाँ पे पहले ग्राफिन फॉलिकल, फिर ओव्यूलेशन, फिर कॉर्पस ल्यूटियम। कॉर्पस ल्यूटियम से प्रोजेस्टेरोन, एस्ट्रोजन दोनों आते हैं, ग्राफिन फॉलिकल से सिर्फ एस्ट्रोजन आता है। ओव्यूलेशन के लिए मुझे एफएस, एफएसएच और एलएच दोनों की पीक चाहिए होती है। ये देखो वापस से करते हैं एक बार, ठीक है, करे वापस से। ये देखो, ये देखो डे 14 पे देखो ओव्यूलेशन हो रही है, ये देखो बिल्कुल एनसीईआरटी का डायग्राम आ गया, समझ में आ गई मेंस्ट्रुअल साइकिल। यस मेरे बच्चों एवरीवन, यही है आपकी मेंस्ट्रुअल साइकिल।
अब एनसीईआरटी रीड लगाएंगे कि कोई पॉइंट मिस है तो उसे हम यहीं समझ लेंगे, ठीक है बच्चों। बेटा ये दो मिनट, हाँ एक्चुअली कल बहुत वॉमिट हुई थी ना तो गला छिल गया है मेरा पूरा। आपको पता है जब वॉमिट होता है तो लाइक बहुत ज्यादा एसिडिक होता है और गला छिल जाता है। यस, जो अफवाह फैला रहे गुड न्यूज की मैं बता दूं, एक ही गुड न्यूज है, वो है तुम्हारा सिलेक्शन जो आएगी पांच मई को। इसके अलावा ना कुछ आप सोचे ना कुछ मुझे सोचने दे, ठीक है। हम्म, it's because क्योंकि मैं दो रात सोई नहीं और मैंने वो वाला खाना खा लिया जो होली की पूजा में खाते हैं, तो वो इंडाइजेशन से हो गई। वही खा रही हूँ बेटा, मेरी माँ के हाथ के लड्डू बने हुए, वही खा रही हूँ बेटे। हम्म हम्म मॉक टेस्ट का स्केड्यूल कल आएगा। हम्म, वीडियो रिकॉर्ड करके आज दे दिया तुम्हारे लिए। हम्म, एनरोल कर देना, फ्री एनरोलमेंट है, ठीक है, एनरोल कर देना। उसमें दिखाएगा दो हजार का प्राइस, तो लुट मत जाना कि हम लुट गए मैम की मोहब्बत में, ऐसा बिल्कुल नहीं है। उसमें गरिमा लिख दोगे तो जीरो हो जाएगा प्राइस, ठीक है। <clears throat> Yes, तो ऐसा बिल्कुल मत कहना लुट गए, पहले ही बता रही हूँ। मैम समवन सिंह भांग, तो भांग खा लेते हैं, it's very vegetarian. भांग में क्या बुराई है, बदनाम करने वालों का तो काम ही बदनाम करना है। हम्म हम्म चल भाई आजा, कम एक बार एनसीईआरटी रीड लगा देते हैं दिल की संतुष्टि के लिए। वैसे तो हम समझ चुके हैं सब कुछ, ठीक है। जो रिप्रोडक्टिव साइकिल है, मेंस्ट्रुअल साइकिल, वो किसमें होते हैं? फीमेल प्राइमेट्स में, जिसमें मंकी, एप्स और ह्यूमन बींग्स आते हैं। तो फिर नॉन प्राइमेट्स में कौन सी साइकिल होती है? ये भी एक क्वेश्चन neet में है कि मैमेलियन नॉन प्राइमेट्स में कौन सी साइकिल चलती है बछुआ? उनमें चलती है इस्ट्रस साइकिल। कौन सी चलती है उसमें? इस्ट्रस साइकिल चलती है। कौन सी चलती है बच्चा पार्टी? इस्ट्रस साइकिल। ठीक है बच्चों, अब नेक्स्ट आते हैं। The first menstruation begins at puberty and it's called menarche. In human females, the menstrual is uh, menstrual cycle is reported at an average interval of twenty-eight से उनतीस दिन की होती है, ठीक है। Menstrual cycle, one ovum is released during the middle of each menstrual cycle. The major events of the menstrual cycle are shown in 3.9. The cycle starts with the menstrual phase when menstrual flow occurs and it lasts for 3 to 5 days. The menstrual flow results due to breakdown of endometrium lining of the uterus and its blood vessel, which forms liquid that comes out through vagina. Menstruation only occurs if the released ovum is not fertilized. तो ये एक बहुत ही इंपॉर्टेंट neet का क्वेश्चन कि मेंस्ट्रुएशन कब नहीं आएंगे। एक बड़ा अच्छा क्वेश्चन बनता हुआ कि मेंस्ट्रुएशन कब नहीं आएंगे बच्चों, जब फर्टिलाइजेशन हो जाएगी। ठीक है, यस बिल्कुल, हम्म, ठीक है बच्चों, yes. However, it may also be caused due to some other underlying causes like stress, poor health. The menstrual phase is followed by follicular phase. During this phase, the primary follicle in the ovary grows to become the ma-, fully mature Graafian follicle, and simultaneously the endometrium regenerates through proliferation. Endometrium को वापस बनने के लिए कौन सा हार्मोन चाहिए? neet का बहुत ही शानदार सवाल है मेरे बच्चों, बहुत ही शानदार सवाल। कौन सा हार्मोन चाहिए बनने के लिए? इसको बनने के लिए वापस चाहिए एस्ट्रोजन। कौन सा हार्मोन चाहिए इसको बनने के लिए वापस? एस्ट्रोजन। याद रखना इसको, ठीक है। These changes in the ovary and the uterus are induced by changes in the levels of pituitary and ovarian hormones. The secretion of gonadotropin LH, FSH increase gradually during the follicular phase, stimulates follicular development as well as the secretion of estrogen by the growing follicle. Both LH and FSH attain a peak in the middle of the cycle 14 day. The rapid secretion of LH leading to maximum level during the mid-cycle called LH surge induces rupturing of Graafian follicle, which is called ovulation. ठीक है? The ovulation is followed by the luteal phase during which the remaining parts of the Graafian follicle transforms the corpus luteum. ये जो कॉर्पस ल्यूटियम है इसे हम कहते हैं टेम्पररी एंडोक्राइन ग्लैंड। ये हमारा neet का क्वेश्चन रह चुका है, टेम्पररी एंडोक्राइन ग्लैंड कहते हैं इसको। ठीक है बच्चों। The corpus luteum secretes large amount of progesterone which is essential for maintenance of endometrium. यानी कि अगर neet में क्वेश्चन आ रहा है दीवार को संभालने का काम किसका? प्रोजेस्टेरोन। दीवार को बनाने का काम किसका है? Oestrogen. Very very important question. तो प्रोजेस्टेरोन ही वो हार्मोन है जो मेंटेन कर रहा है किसको? एंडोमेट्रियम को। ठीक है। Such an endometrium is necessary for implantation of the fertilized ovum and other events of pregnancy. During pregnancy, all events of the menstrual cycle stop and there is no menstruation. In the absence of fertilization, the corpus luteum degenerates. This causes disintegration of the endometrium, leading to ब्लीडिंग। 50 साल की उम्र में महिला की ये पूरी साइकिल रुक जाती है, जिसे कहते हैं मेनोपॉज। ठीक है बच्चों, अब एक और टॉपिक पे चलते हैं, इसका भी थ्री डी देखते हैं, फिर इसकी रीडिंग लगाएंगे। बहुत इजी टॉपिक है अब तो, अब तो वो ज्यादा बचा ही नहीं है चैप्टर। हम्म है भाई, चलो आओ थ्री डी दिखाती हूँ अब इसका भी पूरा चैप्टर आज अच्छे से एनसीईआरटी और थ्री डी से कर लेंगे। डिटेल में पढ़ना है तो मैंने इसे एक बार और पढ़ा रखा है, वो भी आप रेफर कर सकते हैं। ठीक है मैम, क्या केवल एक मंथ में बायोलॉजी हो सकती है? यही बच्चे जो हमें मजबूर करते हैं कंप्लीट सिलेबस इन 10 डेज, फिर तुम कहते हो मैम ऐसी वीडियो मत बनाया करो। खैर मैं नहीं बना रही, तारीफ नहीं करते तुम इन सब चीजों की। आजकल बहुत ज्यादा मैं देख रही हूँ एटीट्यूड दिखा रहे हो आजकल। यस हम्म चलो भाई, अब हम यहाँ पे फर्टिलाइजेशन एंड इम्प्लांटेशन का प्रोसेस देखेंगे। ठीक है, आ जाओ। <coughs> चलो आ जाओ भाई, आराम से देखो, देख लो आराम से पूरा प्रोसेस थ्री डी में। You all have my आशीर्वाद बच्चों। गुड मॉर्निंग बेटा, गुड मॉर्निंग। ये ओवा रिलीज हो गया, यहां तक तो हमने देखा ही था। अब देखो आगे की प्रोसेस स्टेप बाय स्टेप देखो, बहुत अच्छी मूवी चल रही है इस टाइम पे, पहली बार देख रहे होंगे तुम ये मूवी। अभी तक सारे टीचर्स तुम्हें इमेजिन करा रहे होंगे, आज देखो ये देख रहे हो यहाँ पे वेट कर रहा है किसका, महबूब आ जाओ मेरे सनम, इतना भी तुम ना कराओ इंतजार, अब आ जाओ। ये देखो, ये देखो भागता हुआ मेरा रोमियो, ये देखो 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 आराम से देखो, मूवी देखो क्या चल रहा है। पहुंच गया ना, देखो पहुंच गया ना। अब आओ इसमें पढ़ते हैं फर्टिलाइजेशन। ओए होए भाई, रिप्ले होना चाहिए भाई इसका तो, इसका तो रिप्ले बनता है बॉस। ओए होए होए होए, क्या शानदार थ्री डी भाई इफेक्ट, ओहो मजा आ गया भाई। अब यहाँ पे देखो, ये सबसे बाहर वाली लेयर कौन सी है, कोरोना रेडिएटस है। ये है जोना पेलुसिडा जो ए सेलुलर लेयर है, ये है न्यूक्लियस, ये है ओवम, ये है बीच में स्पेस पेरीविटलाइन स्पेस। ये देखो यहां तक आ चुका है, ये फर्टिलाइज कर चुका है। ठीक है, अब देखो आगे क्या हो रहा है, देखो ध्यान से। ओहो चीर दिया, जो मेरे रास्ते में आएगा चीर दूंगा उसको। ये देखो चीर दिया, ओए होए होए, ये देखो ये फर्टिलाइज एग यानी कि जाइगोट बनता हुआ, आहा, दो सेल बन गए, टू सेल स्टेज, क्लीवेज हो रही है बच्चों, क्लीवेज, दो से बन गए चार, ये तो होना ही था, चार से बन गए देखो आठ, मोरुला बन गया, मोरुला, मोरुला सिक्सटीन सेल स्टेज बन गया, देखो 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 मोरुला बन गया। अभी तक जोना पेलूसिडा लगी हुई है, अगर इस टाइम जोना पेलूसिडा टूट गई तो एक्टोपिक प्रेगनेंसी हो जाएगी, एक्टोपिक प्रेगनेंसी, ठीक है। तो इसलिए जोना पेलूसिडा अभी इंटैक्ट है, बहुत जरूरी है जब तक वो यूट्रस ना पहुँच जाए। ये देखो, ये देखो, ये नीचे की तरफ आ गए cells, blastocyst, this is a blastula which is formed, ठीक है। अब देखते हैं इंप्लांटेशन का थ्री डी। ओहो हो, ये देखिए जोना पेलूसिडा पीछे रह गई, ये देखो जोना पेलूसिडा पीछे रह गई, ये हमारा इनर सेल मास है, ये हमारी क्या है, ट्रोफोएक्टोडर्म, ट्रोफोब्लास्ट, ये इंप्लांटेशन हो रहा है, ये देखिए, ठीक है बच्चों, ये हमारा पूरा फर्टिलाइजेशन एंड इंप्लांटेशन देख लिया। हम्म <laughs> हम्म डन बच्चों, अब आ जाओ। अरे थोड़ी जान वान लेकर आओ यार, ऐसे मत करो, अब तो खत्म होने वाला चैप्टर। अब आ रहे फर्टिलाइजेशन पे, एग्जैक्टली क्या हो रहा है फर्टिलाइजेशन में, जैसे कि हमने अभी थ्री डी में देख लिया है, बट एग्जैक्टली क्या क्या इवेंट्स हो रहे हैं आइए उसको भी देखते हैं बच्चों, आ जाओ। तो during copulation, coitus, semen is released by the penis into the vagina. This is called insemination, which is step number 1. The motile sperm swim rapidly, pass through the cervix, enter into the uterus and finally reach the ampullary region of the fallopian tube. तो ये सर्व, जो ये स्पर्म है कूद के जाएगा कहाँ पे, सर्विक्स के बाद सीधा फैलोपियन ट्यूब में कूद के जाएगा, क्योंकि इसको पता लैला वहीं पे है, ठीक है। Fertilization can only occur if the ovum and sperms are transported simultaneously to the ampullary region. अगर ओवा है स्पर्म है तभी फर्टिलाइजेशन होगी, अगर स्पर्म है ओवा नहीं है फर्टिलाइजेशन नहीं होगी, ओवा है स्पर्म नहीं है तो भी फर्टिलाइजेशन नहीं होगी। तो दोनों का साथ में होना बेहद जरूरी है। This is the reason why not all copulation leads to fertilization and pregnancy, ठीक है। The process of fusion of a sperm with an ovum is called fertilization, ठीक है बच्चों, जिसे सिनगैमी भी कहते हैं। During fertilization a sperm comes in contact with the zona pellucida layer. ये जो जोना पेलुसिडा लेयर है ये क्या है, एसेलुलर, ये किससे बनी होती है बच्चों? ग्लाइकोप्रोटीन से बनी होती है। किससे बनी होती है? ग्लाइकोप्रोटीन से। Now induces changes in the membrane that block the entry of additional sperm. तो यही जोना पेलुसिडा एनसीईआरटी लिखती है, ब्लॉक करती है एंट्री ऑफ न्यू स्पर्म्स। ठीक है बच्चों, यस। अब गले में दर्द हो गया। The secretion of the acrosome helps the sperm enter into a cytoplasm of the ovum through the zona pellucida membrane. This induces the completion of meiotic division of the secondary oocyte. तो जैसे कि मैंने अभी पहले भी समझाया था, जैसे ही स्पर्म फर्टिलाइज करता है ओवा को, तो सबसे पहले मियोसिस टू कंप्लीट होती है। मियोसिस टू कंप्लीट होती है तो सेकंड पोलर बॉडी और हेप्लॉइड ऊटिड मिलता है। इस ऊटिड में अब क्या होगा, सिनगैमी होगी, तो उससे क्या होगा, आपका टू एन स्ट्रक्चर मिल जाएगा, दैट इज योर जाइगोट। ठीक है बच्चों, ये सेक्स डिटर्मिनेशन है which you already know. Now the mitotic division start as a zygote moves through the isthmus of the oviduct called cleavage. तो यहाँ पे जो अब डिवीजन होगा माइटोसिस नहीं बल्कि क्या होगा, क्लीवेज होगा। ठीक है, यस। आप दो सेल बनेंगे, चार बनेंगे, चार से आठ, फिर सोलह, मोरुला बनेगा, फिर ब्लास्टोसिस्ट। तो पहले क्या बना, टू सेल स्टेज, फिर बना फोर सेल, फिर बना एट से सोलह जिसे हम कह रहे हैं मोरुला, फिर यहां से बनेगा ब्लास्टोसिस्ट। गले से बोला ही नहीं जा रहा भाई, इतना दर्द हो गया भयंकर। मैं सोच रही थी प्लांट फिजियो का मैराथन लेके पूरी यूनिट खत्म कर दूंगी तुम्हारी, तो तुम्हारे सिलेबस में बचेगा क्या, human health and disease, microbes, repro के दो तीन चैप्टर, ये बस। और ह्यूमन फिजियो तो ऑलरेडी मैंने बहुत डिटेल में पढ़ाई, उसका भी मतलब कि फास्ट रिवीजन ले लेते हैं, बट गला ही नहीं सपोर्ट कर रहा अब। यस, मैं सो प्लांट फिजियो का मैराथन आराम से लिया जा सकता है, दो बहुत छोटे चैप्टर है और एक बड़ा चैप्टर है, पहले भी लिया है मैंने चैनल पे। यस, अब आ जाओ। The morula continues to divide and transform into blastocyst. अब ब्लास्टोसिस्ट के दो तरह के सेल्स, एक बाहर के जिसे कहते हैं ट्रोफोब्लास्ट और अंदर के inner cell mass. Inner cell mass क्या बनाएगा बच्चों, ये बनाएगा एम्ब्रियो, जबकि ट्रोफोब्लास्ट बनाएंगे एक्स्ट्रा एम्ब्रियोनिक मेम्ब्रेन। क्या बनाएंगे, एक्स्ट्रा एम्ब्रियोनिक मेम्ब्रेन। ये जो एक्स्ट्रा एम्ब्रियोनिक मेम्ब्रेन है इसमें हमारी एक कोरियोन, एक है हमारी एमनियन, एक है हमारी एलेंटॉय, एक है हमारा योक सैक। ठीक है, कोरियोन का काम है प्लेसेंटा बनाना, इसका क्या काम है बच्चों, प्लेसेंटा बनाना। एमनियन का काम है सूखने से बचाना, प्रिवेंट्स डेसिकेशन।
ठीक है। एलेंटॉय एक्सक्रीशन में काम आता है और योक सैक किसमें काम आता है? हीमोपोइसिस, ब्लड फॉर्मेशन में, ठीक है बच्चों। Now, after attachment, the uterine cells divide rapidly and covers the blastocyst. As a result, blastocyst becomes embedded in the endometrium and this is called implantation. और implantation क्या होता है? Seventh day after fertilization हो रहा है, after fertilization, ठीक है बच्चों। ये अब आ जाओ नेक्स्ट। ये पूरा डायग्राम तो खैर अभी हमने उसमें देख लिया है। अभी लास्ट टॉपिक है हमारा प्रेगनेंसी एंड एम्ब्रियोनिक फीचर्स, ठीक है। यस, आ जाओ, बस खत्म होने वाला चैप्टर, दो ढाई घंटे, हाँ इससे ज्यादा लंबा था भी नहीं chapter. After implantation finger like projections appear on the trophoblast called chorionic villi. ये क्या करते हैं? Increase surface area for exchange of nutrients between mother and fetus, which are surrounded by uterine tissue and maternal blood. The chorionic villi and uterine tissue become interdigitated इस तरीके से, ठीक है, to each other and jointly form a structure called placenta. The placenta facilitate the supply of oxygen, nutrients to the embryo. Oxygen भी दे रहा है, न्यूट्रिएंट भी दे रहा है, and it also removes carbon dioxide, ठीक है, ये दूसरा फंक्शन। एक्सक्रीटरी वेस्ट भी रिमूव कर रहा है, प्लस हार्मोन्स भी बनाते हैं हमारे प्लेसेंटा। कौन कौन से हार्मोन? एचसीजी। यही एचसीजी हम यूज प्रेग्नेंट है या नहीं, human placental lactogen, oestrogen, progesterone, relaxin, ये सारे हार्मोन्स कहां से आते हैं? प्लेसेंटा से आते हैं बच्चों, ठीक है। Now immediately after implantation the inner cell mass differentiates into an outer layer called ectoderm, endoderm, mesoderm, जिससे आपके सारे टिश्यूज बनते हैं, ठीक है। अब आते हैं बच्चों क्या क्या चेंजेस आ रहे हैं प्रेगनेंसी में, ये देख लेते हैं। तो सबसे पहले आते हैं in human beings after one month the embryo heart is formed. पहला ये, एक महीने बाद एम्ब्रियो का हार्ट बन जाता है। You can listen the heart beat also using the stethoscope. फिर आते हैं <coughs> सेकंड मंथ कहांगे इसका, by the end of second month limbs and digits are formed, यानी कि लिम्स और उंगलियां बन जाती है। फिर 12 वीक के एंड में most of the body organs are formed. फिर फर्स्ट मूवमेंट कब देखने को मिलती है? फिफ्थ मंथ में देखने को मिलती है। फिर उसके बाद सिक्स मंथ में आपके आईलिड सेपरेट, आई लैशेज आ जाते हैं और नाइन्थ मंथ में पूरा बच्चा बनके तैयार हो जाता है बाहर आने के लिए, ठीक है। अब आते हैं parturition. Parturition, lactation, parturition is child delivery. देखो बेटा, चाइल्ड डिलीवरी में दो तरह के सिग्नल जरूरी है, एक जो बच्चे से आता है, दूसरा एक मां से आता है, प्लेसेंटा से, ठीक है। यानी कि एक है जो सिग्नल है पार्चुरेशन का, चाइल्ड डिलीवरी का, that comes from fully developed foetus and from placenta.
ठीक है। जब ये दोनों सिग्नल आते हैं तो फीटल इजेक्शन रिफ्लेक्स, यानी कि एक सिग्नल, न्यूरल सिग्नल जाता है मेटर्नल पिट्यूटरी के पास, वहां से ऑक्सीटोसिन निकलता है। ये ऑक्सीटोसिन यूट्राइन कॉन्ट्रैक्शन कराता है, जिसके कारण बच्चा बाहर आना शुरू हो जाता है, ठीक है ना। लैक्टेशन की बात करें तो कोलोस्ट्रम येलो कलर का मिल्क होता है, फर्स्ट फ्यू डेज आता है, और आईजी एंटीबॉडी होती है जिससे उसे मिलती है पैसिव इम्यूनिटी, ठीक है बच्चों। कोई भी प्रॉब्लम है तो मेरे से पूछ लेना, you have already detail lectures on this channel, वो भी आप रेफर कर सकते हैं, ठीक है। यस, अब मेरे को बहुत तेज चक्कर आ रहे हैं, <laughs> सर घूम रहा है बहुत तेज, नहीं है आज हिम्मत यार इतनी ज्यादा पढ़ाने की मेरे अंदर। दी एंड बच्चों, it's because of the, it's a long term effect कि मैं रात में नहीं सो रही हूँ। फाइनली अब हो सकता है कि नाइट शॉट्स की सीरीज में दिन में भी शिफ्ट कर दूँ साढ़े ग्यारह बजे, हो सकता है ये मोस्ट प्रोबेबली दो या तीन दिन बाद मैं ये काम कर ही दूंगी, क्योंकि बेटा बहुत ज़्यादा मेरी ना हेल्थ कॉम्प्रोमाइज़ हो गई है। मैं सोच रही थी तुम्हें ना बोलूँ, तुम्हारे एग्जाम हैं, बट यार अब ना बहुत ज़्यादा हेल्थ कॉम्प्रोमाइज़ हो चुकी है। मतलब मेरे को ना हर टाइम ऐसे चक्कर चक्कर फीलिंग आने लगता है because I am not sleeping throughout the day, और काम इतना ज़्यादा होता है। आज मैं बताऊँ, मैंने डिनर भी बनाया, मैंने लंच भी बनाया, क्योंकि कई बार डिमांड होती है कि you need to be there also. तो I am not saying, but I shift the time to eleven thirty in the morning so that we can complete our rest of the chapters in that timing, ठीक है। जल्दी करेंगे उसको चेंज। <laughs> हाँ बच्चों, बट करेंगे, साथ में करेंगे सब, ठीक है। चलो, तो ये है बच्चों हमारा आज का सेशन जो मैं दी एंड कर रही हूँ। नोट्स आपको मिल जाएंगे टेलीग्राम चैनल पे, वो टेलीग्राम चैनल तो मैंने आपको पहले ही बता ही दिया है, यहाँ से आप रेफर कर लेना, ठीक है। चलो टेक केयर बच्चों, और कल की यार अटेंडेंस लगा दो फटाफट से, लगा दो यार फटाफट से कल की अटेंडेंस। हम्म, लग गई कल की अटेंडेंस बच्चों? हाँ ma'am, eye lashes fall down क्यों होती है मैम? आई मेरी तो कभी नहीं हुई भाई, नाजुल टच वुड, थू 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 थू, ये तो मैंने पहली बार देखा है। हम्म, यस बच्चों, लग गई कल की अटेंडेंस? प्लीज कल की अटेंडेंस अब लगा दे, जल्दी लगा दो तो थोड़ी हेल्प हो जाएगी आज। लिंक मैंने ऊपर दे रखा है, वहां पे आपने जस्ट क्लिक करना है। आप देखोगे आज मेरा पूरा मुंह भी सूजा हुआ है literally, because I am deprived of sleep, तो ब्लॉटिंग हो गई है मुझे बहुत ज्यादा। जब मैं इतना पानी पीती हूँ तो मुझे ब्लॉटिंग होनी नहीं चाहिए। I drink so much of water in a day. Yes, हाँ जी बच्चों, लग गई कल की अटेंडेंस? ज़्यादा नहीं लगी है यार, ऐसा मज़ा नहीं आएगा बच्चा। आज यहाँ तो काफ़ी सारी वोटिंग दे दी है तुमने। हम्म मैम डिस वेजाइनल डिस्चार्ज क्यों होता है? कुछ इन्फेक्शन के कारण हो सकता है, कैल्शियम की कमी के कारण हो सकता है, तो doctor specific question I would say. <laughs> हाँ अरे भाई तुम मेरी अरदास लगा दो पहले कि मैं ठीक रहूँ तुम्हारे एग्जाम तक। <laughs> सही में मैं तो कह रही हूँ पहले मेरी अरदास लगा दो यार, मेरे को ठीक रहना है तुम्हारे एग्जाम तक यार, अभी तो मुझे बहुत कुछ कराना है तुम्हें, इतना सब प्लान कर रखा है। नोट्स मैं शेयर कर दूंगी अपने पर्सनल टेलीग्राम पे, अपने टीजे पे कर दूंगी, ठीक है। चलो यार अब मैं आज चलती।